नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका studyforcivilservices में। यदि studyforcivilservices के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए। देखिए ये हमारा एससीएस डेली क्विज चैनल है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। studyforcivil.services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
Hello friends, welcome to studyforcivilservices। तो फ्रेंड्स ये हमारे lowerpcs mains test series का थर्ड टेस्ट है। इससे पहले के दो टेस्ट ऑलरेडी जा चुके हैं। उसमें फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें बताई गई हैं। एक ख़ास बात यह है फ्रेंड्स इस पूरे टेस्ट सीरीज़ की कि यहाँ पर जो डिस्कशन हो रहा है उसमें पूरा टेस्ट डिस्कस किया जा रहा है। जैसा कि आपके एग्जाम में आने वाला है पेपर, अगर आपके 200 क्वेश्चंस आ रहे हैं तो उसमें मैथ, रीजनिंग, जीएस, साइंस है ना, और हिंदी, ये सारा सेक्शन यहाँ पर डिस्कस किया जा रहा है। इन सारे सेक्शन के क्वेश्चन आपको यहाँ इस वीडियो सीरीज़ में मिल रहे हैं। तो ये सीरीज़ आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है यदि आप यूपीपीसीएस या फिर lowerpcs mains के एग्जाम में अटेम्प्ट करने जा रहे हैं। Okay friends, so let's start. तो यहाँ पर फ्रेंड्स सबसे पहला पार्ट जैसे कि हमारा रीजनिंग का होता है, तो रीजनिंग के पार्ट को हम लोग सबसे लास्ट में डिस्कस कर लेंगे। रीजनिंग के पार्ट के जितने भी क्वेश्चन होंगे उसके आंसर्स बता दिए जाएँगे। जो ट्रिकी क्वेश्चंस हैं उनको यहाँ पर मैं आपको डिस्कस करके दे दूँगा। यदि कोई क्वेश्चन आपको प्रॉब्लम होती है सॉल्व करने में तो आप कमेंट सेक्शन में वो क्वेश्चन लिख सकते हैं और जो हमारी टीम है रीजनिंग की वो आपको वहाँ पर रिजॉल्व कर दिया जाएगा, है ना। वो क्वेश्चन अगर उसमें जो भी प्रॉब्लम होगी उसको वहाँ पर वो रिजॉल्व कर देंगे। तो क्वेश्चन नंबर 25 तक जैसा कि आप जानते हैं रीजनिंग होती है, और क्वेश्चन नंबर 26, अभी मैं रीजनिंग के सारे क्वेश्चंस और उसके आंसर्स आपको दिखा दूँगा, लेकिन फिलहाल हम लोग क्वेश्चन नंबर 26 से डिस्कशन स्टार्ट करते हैं जो कि हमारा जीएस पार्ट है। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन था कि मत्स्य और कुरु राज्यों की राजधानियों के बारे में बताइए। State of the capitals of Matsya and Kuru state, जो आपके महाजनपद थे, 16 महाजनपद है ना, उनसे रिलेटेड क्वेश्चन है। इससे पहले वाले वीडियोस में मैं सारे क-, आपके जितने भी महाजनपद थे और उनके जो कैपिटल्स थे वो ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो यहाँ पर हम लोग डायरेक्ट आंसर देखते हैं। आप लोग को यदि आंसर पता है और आप लोग अटेम्प्ट करना चाहें तो मैं आपको कुछ ऐसे क्वेश्चन दिखा रहा हूँ, आप उसका आंसर कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स से क्वेश्चन नंबर 26 जो है हमारा, उसका आंसर होगा बी, विराटनगर और इंद्रप्रस्थ। जो मत्स्य है उसका जो कैपिटल है मत्स्य नगर का वो है विराटनगर, और जो कुरु राज्य की राजधानी थी वो थी इंद्रप्रस्थ। ठीक है, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 27, प्रथम जैन संगीत का आयोजन कब और कहाँ किया गया? तो ऑप्शन में आपके पास चार दिए गए हैं। When and where was the first Jain council organised, तो जो पहली जैन संगीत थी फ्रेंड्स उसका जो आयोजन हुआ था वो आपका हुआ था पाटलिपुत्रा में, ठीक है। तो पाटलिपुत्रा इसका सही उत्तर होगा और इसका आयोजन हुआ था थर्ड सेंचुरी या फिर आप कह सकते हैं थ्री हंड्रेड बी सी ई में। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जो पाटलिपुत्रा है उसी को अभी आज के टाइम पे हम पटना कहते हैं, जो कि बिहार में है। फर्स्ट जैन काउंसिल आपकी पाटलिपुत्रा में हुई थी। अगर क्वेश्चन ये पूछ जाता है किसके चेयरमैनशिप में होती है, कौन चेयरमैन था, तो चेयरमैन थे आपके स्थूलभद्र, स्थूल भद्र, ठीक है। इनकी चेयर, चेयरमैनशिप में पहली जैन काउंसिल ऑर्गेनाइज की गई थी। जो सेकंड जैन काउंसिल थी वो आपकी कहाँ पे ऑर्गेनाइज हुई थी, तो वो आपकी हुई थी वल्लभी में, ठीक है। सेकंड जैन काउंसिल आपकी वल्लभी में ऑर्गेनाइज की गई थी और ये ऑर्गेनाइज की गई थी आपकी फाइव वन टू ए डी, ध्यान रखिएगा पाँच सौ बारह ए डी में। और ये किसकी चेयरमैनशिप में हुई थी, तो देववर्धी, नाम याद रखिएगा देववर्धी, इनकी चेयरमैनशिप में जो सेकंड जैन काउंसिल थे उसे ऑर्गेनाइज किया गया था। यहाँ पर क्या हुआ था, तो इसकी एक खास बात यह थी कि जो सेकंड जैन काउंसिल थी वहाँ पर जैन लिटरेचर्स को कंपोज किया गया था, जिनको हम लोग ट्वेल्व अंगास के नाम से जानते हैं, ट्वेल्व अंगास। तो ट्वेल्व अंगास या फिर जो आपकी जैन लिटरेचर है वो किससे एसोसिएटेड है, सेकंड जैन काउंसिल से। और सेकंड जैन काउंसिल कहाँ पे हुई थी, वल्लभी। वल्लभी पूछा जाए कहाँ पर है, तो ध्यान रखिएगा जो वल्लभी है ये आपका गुजरात में है, ठीक है। और उसके बाद फ्रेंड्स जो second Buddhist sorry Jain council थी उसमें आपके ट्वेल्व अंगाज है ना, इनको ऑर्गेनाइज किया गया था। ये जो अंगाज हैं they are nothing but the sacred text of Jainism. Total कितने हैं, फोर्टी फाइव सेक्रेड टेक्स्ट थे, उनको आपस में इंटीग्रेट करके ये ट्वेल्व अंगाज या अंगमाज बनाए गए थे। तो आई होप कितनी इन्फॉर्मेशन सफिशिएंट है इस क्वेश्चन के लिए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा C sorry D three hundred B C E Pataliputra. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, निम्न में से किसे पंडित चोल के नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स राजेंद्र प्रथम, है ना। जो राजेंद्र प्रथम थे इन्हें पंडित चोल के नाम से जाना जाता है। और अगला क्वेश्चन इसी में है कि चोल काल की मुख्य शब्दावली में से गौण का अर्थ बताना है। तो गौण का अर्थ इनके टाइम पर होता था किसान। Which of the following known as Pandit Chola, ये आपके थे राजेंद्र प्रथम। और गौड़ास का क्या मतलब था, इनका मतलब था कल्टिवेटर्स या किसान। जो चोल साम्राज्य था उसमें गौण किसे कहा जाता था, कल्टिवेटर्स या किसानों को। इसमें पूछा जा सकता है कि जो चोल साम्राज्य था आपका, चोल डायनेस्टी, चोलास जो थे, है ना, इनका फाउंडर कौन था, तो वो था आपका विजयाला चोला। विजयाला चोला इसका फाउंडर था, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है इसमें क्वेश्चन नंबर 29, निम्नलिखित निम्नलिखित में से किस शासक ने अपनी राजधानी शाकंभरी से अजमेर स्थानांतरित की थी? Which of the following rulers had shifted his capital from Shakambhari to Ajmer? ठीक है, और निम्नलिखित में से किस शासक ने प्रसिद्ध मार्तंड मंदिर का निर्माण करवाया था? तो फ्रेंड्स जो विग्रहराज फोर्थ थे, है ना, इन्होंने अपनी जो कैपिटल थी वो शाकंभरी से अजमेर शिफ्ट की थी। इंपॉर्टेंट है, जो विग्रहराज फोर्थ थे ये किस किंगडम से बिलोंग करते थे, किस डायनेस्टी से बिलोंग करते थे? तो जो चौहान डायनेस्टी थी आपकी, है ना, चौहान जो अजमेर की आप कह सकते हैं राजस्थान की चौहान, या इन्हीं को चहमानाज भी कहा जाता है, उससे आपके बिलोंग करते थे विग्रहराज चतुर्थ, और इन्होंने अपनी कैपिटल शाकंभरी से अजमेर में स्थानांतरित की थी। मतलब हम लोग राजस्थान के किंगडम्स की यहाँ पर बात कर रहे हैं। उसके बाद इसी में अगला है कि निम्नलिखित में से किस शासक ने प्रसिद्ध मार्तंड मंदिर का निर्माण करवाया था? तो जो फेमस मार्तंड टेम्पल है वो एक्चुअली में एक सन टेम्पल है, ध्यान रखिएगा, और it is built by the third ruler of Karkota dynasty, है ना, जो थर्ड रूलर था कारकोटा डायनेस्टी का, और थर्ड रूलर कारकोटा डायनेस्टी का कौन था? तो ये थे आपके ललितादित्य, ठीक है। थर्ड रूलर जो कारकोटा डायनेस्टी के थे ये कौन थे? ललितादित्य, और इनके नाम के आगे कभी-कभी मुक्तापिदा भी लिखा जाता है, ठीक है, ललितादित्य मुक्तापिदा, तो ये पूरा नाम था इनका। और ये थर्ड रूलर, रूलर थे कारकोटा डायनेस्टी के, जो कि जम्मू एंड कश्मीर में बिलोंग करता है, ध्यान, ध्यान रखिएगा। ये हम बात कर रहे हैं जम्मू एंड कश्मीर की। फर्स्ट पार्ट इसका क्वेश्चन का है राजस्थान से रिलेटेड, और सेकंड पार्ट है जम्मू एंड कश्मीर, जो आपका मार्तंड सन टेम्पल है, ये भी आपका जम्मू एंड कश्मीर है ना। और मार्तंड किसको कहा जाता है? तो मार-, मार्तंड आपका सूर्य भगवान को ही कहा जाता है, तो सन टेम्पल है ये। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 30, निम्न में से किस मुगल शासक ने दीवाने अनजरात को दीवाने अर्ज से अलग किया था? तो इस क्वेश्चन में थोड़ा सा आप करेक्शन कीजिएगा कि जो आपका मुगल शासक नहीं होना चाहिए ये, है ना, या यहाँ पर होना चाहिए कि दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने अनजरात को, दीवाने अनजरात को दीवाने अर्ज से अलग किया था। दिल्ली सल्तनत में आपको पता है कि कौन-कौन से वंश आए हैं, अगर नहीं पता है तो मैं एक जल्दी से आपको ओवरव्यू दे देता हूँ। सबसे पहले था आपका स्लेव डायनेस्टी, स्लेव डायनेस्टी, इसके बाद आपका आया खिलजी, फिर आपका तुगलक, सैयद और लोदी। ये याद रखिएगा, स्लेव, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोदी। तो यहाँ पर किस शासक ने इस पूरे आप कह सकते हैं, सीरीज के किस शासक ने दीवाने अनजरात को दीवाने अर्ज से अलग किया था? दीवाने अनजरात जो था फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा, ये वित्त विभाग को कहा जाता था, है ना, डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंस।
वित्त विभाग। और जो दीवान अर्ज था ये था आपका मिलिट्री डिपार्टमेंट, या फिर आप कह सकते हैं सैन्य विभाग। तो सैन्य विभाग को वित्त विभाग से अलग किया था आपका बलबन ने, ध्यान रखिएगा। और जो बलबन था ये आपका स्लेव डायनेस्टी से बिलोंग करता था। स्लेव डायनेस्टी को हम लोग गुलाम वंश के भी नाम से जानते हैं, ठीक है। तो इसलिए मुगल शासक कहना ठीक नहीं है, बलबन इसका सही आंसर होगा ए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31, आरकोट का युद्ध और तालेगांव का युद्ध कब हुआ था? तो फ्रेंड्स जो आरकोट का ये क्वेश्चन ध्यान रखिएगा कि जो बलबन था वो किस डायनेस्टी से बिलोंग करता है, तो ये आपका स्लेव डायनेस्टी या गुलाम वंश है, है ना। आरकोट का युद्ध फ्रेंड्स आपका हुआ था 1751 में। आरकोट का युद्ध एक्चुअली में आपका जो सेकंड बैटल हो रहा था, आपने फ्रांसीसियों और अंग्रेजों के बीच में जो युद्ध चल रहा था, है ना, जिसमें जो थर्ड बैटल और थर्ड कर्नाटिक वॉर था, उसमें जो इंग्लिश थे फाइनली सुपीरियर होते हैं बैटल ऑफ वांडीवाश के बाद। तो ये जो आपका आरकोट का बैटल है, आरकोट का युद्ध है, ये आपका जो सेकेंड कर्नाटिक वॉर था उससे रिलेटेड है, उसी का एक पार्ट है, ठीक है। इसमें मेन जो भूमिका थी वो थी रॉबर्ट क्लाइव की, रॉबर्ट क्लाइव, अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य। अब यहाँ पर जो इंग्लिश थे, अंग्रेज थे, वो इंटरनल अफेयर्स जो था स्टेट का उसमें इंटरफेयर कर रहे थे, है ना, कर्नाटक और आरकोट के जो नवाब थे, है ना, उनके लिए। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो बैटल हुआ था ये आरकोट का 1751 में हुआ था। उसके बाद जो तालेगांव का युद्ध है ये आपका 1776 का युद्ध है, ध्यान रखिएगा। ये जो तालेगांव का बैटल था, है ना, तालेगांव का, ये आपका सूरत की जो संधि हुई थी, सूरत की जो संधि थी और जो सालबाई की संधि थी, सूरत की संधि हुई थी उसी के कारण ये बैटल हुआ था तालेगांव का, और सालबाई की संधि के द्वारा ये बैटल खत्म किया गया था। तो मतलब हम कह सकते हैं कि जो तालेगांव का युद्ध है ये आपका 1776 में सूरत की संधि की वजह से शुरू होता है और सालबाई की संधि की वजह से खत्म होता है। और जो तालेगांव का युद्ध से पहले सूरत की संधि हुई थी वो किस बैटल के बाद हुई थी, तो जो बैटल ऑफ वड़ागांव है। तो मेनली हम किन दो पार्टीज के यहाँ पर बात कर रहे हैं, इंग्लिश एंड मराठा, इंग्लिश और मराठा, है ना, इनके बीच में जो युद्ध हुए थे उसमें आप कह सकते हैं जो सेकंड एंग्लो मराठा वॉर था, है ना। तो सेकंड एंग्लो मराठा वॉर के टाइम पर जो बैटल ऑफ सबसे पहले वड़ागांव हुआ, बैटल ऑफ वड़ागांव की समाप्ति कैसे हुई, तो वो हुई जो आपकी संधि हुई थी सूरत की, ट्रिटी ऑफ सूरत। और ट्रिटी ऑफ सूरत कब हुआ था, तो ये आपका हुआ था 1772 में, ठीक है। और ट्रिटी ऑफ सूरत के बाद जो ट्रिटी ऑफ सूरत आप कह सकते हैं हुई थी 1775 में, सॉरी। और सालबाई की जो संधि थी ये हुई थी 1782 में। तो इनके बीच में बैटल हुआ था। तो तालेगांव का युद्ध इसी का पार्ट है, इसलिए हम कहते हैं कि 1776 is related to battle of Talegaon, ठीक है। अगला क्वेश्चन है question number 32, songs of India और द स्कोप ऑफ हैप्पीनेस पुस्तकों के लेखकों का नाम बताना है। सॉन्ग्स ऑफ इंडिया जो है ये आपका फ्रेंड्स है आप कह सकते हैं कि सरोजिनी नायडू का, और जो द स्कोप ऑफ हैप्पीनेस है ये आपका है विजय लक्ष्मी पंडित का। तो बहुत इंपॉर्टेंट है। सॉन्ग्स ऑफ इंडिया ये आपके हैं सरोजिनी नायडू की पुस्तक का नाम, और जो स्कोप ऑफ हैप्पीनेस है it is the book written by Vijay Lakshmi Pandit. अगला क्वेश्चन है friends, question of question number thirty three, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में सुरेंद्रनाथ बनर्जी को राष्ट्र गुरु की उपाधि दी गई थी? तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी को राष्ट्र गुरु की उपाधि जो कांग्रेस की आईएनसी की अट्ठारहवीं बैठक हुई थी, या फिर आप कह सकते हैं जो अट्ठारहवां अधिवेशन हुआ था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का, उसमें दिया गया था, और ये आपका 1902 में अहमदाबाद में हुआ था। ठीक है, तो अट्ठारहवां अधिवेशन आईएनसी का 1902, और अगर वेन्यू पूछा जाए तो अहमदाबाद। तो यहाँ पर सुरेंद्रनाथ बनर्जी को राष्ट्रगुरु की उपाधि दी गई थी। Surendranath Banerjee friend second Indian थे, ध्यान रखिएगा, जिन्होंने इंडियन civil services exam को क्वालिफाई किया था, है ना। इंडियन civil services exam को क्वालिफाई करने वाले दूसरे भारतीय थे सुरेंद्रनाथ बनर्जी। और अगर पूछा जाए पहले भारतीय कौन थे, तो पहले भारतीय थे आपके सत्येंद्रनाथ टैगोर। सत्येंद्रनाथ टैगोर ये आपके रविंद्रनाथ टैगोर के भाई थे। ठीक है, रविंद्रनाथ टैगोर इनके भाई थे सत्येंद्रनाथ टैगोर, ध्यान रखिएगा। इन्होंने ये पहले इंडियन थे जिन्होंने civil services का एग्जाम क्वालिफाई किया था। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 34, मोहन सिंह ने आजाद हिंद फौज के गठन का विचार कब पारित किया? फ्री इंडिया सेंटर की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो मोहन सिंह ने आजाद हिंद फौज के गठन का जो विचार था वो 15 दिसंबर 1941 को पारित किया था। तो फैक्चुअल क्वेश्चन आपको याद करना पड़ेगा। और जो फ्री इंडिया सेंटर है इसकी स्थापना ध्यान रखिएगा सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा की गई थी। Free India centre question English में मैं एक बार पढ़ दे रहा हूँ कि when had Mohan Singh form the Azad Hind Fauj, तो ये आपका fifteenth of December 1941। And by whom was the Free India Centre established? It is established by Subhash Chandra Bose. आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 35, ट्रिब्यून समाचार पत्र का प्रकाशन किस वर्ष किया गया? ट्रिब्यून समाचार पत्र का प्रकाशन किस वर्ष किया गया? तो ये आपका हो जाएगा 1881, ठीक है, 1881। और राष्ट्र गुफ्तार अगर पूछा जाए समाचार पत्र का, समाचार पत्र का प्रकाशन कब किया गया, तो ये आपका हो जाएगा राष्ट्र गुफ्तार किसका समाचार पत्र है, तो ये आपका है दादा भाई नौरोजी का। और उसी तरह अगर ट्रिब्यून की बात करें ये किसका समाचार पत्र है, तो ये आपका है सरदार दयाल सिंह मजीठिया, है ना, सरदार दयाल सिंह मजीठिया, ये आपका है सरदार दयाल सिंह मजीठिया फाउंडर थे ट्रिब्यून के। और जो दादा भाई नौरोजी हैं उनका समाचार पत्र था राष्ट्र गुफ्तार। और राष्ट्र गुफ्तार का अगर पूछा जाए प्रकाशन हुआ कब था, तो ये था आपका 1854।
ट्रिब्यून आपका 1881 हो जाएगा और राष्ट्र गुफ्तार 1854 हो जाएगा। राष्ट्र गुफ्तार का मतलब क्या होता है? तो राष्ट्र गुफ्तार का मतलब है friends truth teller, truth teller मतलब सच, सच्चाई को बयां करने वाला। तो राष्ट्र गुफ्तार किसका है? दादा भाई नौरोजी 1854। ट्रिब्यून है आपका सरदार दयाल सिंह मजीठिया, नाम याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 36। टीटू मीर का आंदोलन और रामोसी विद्रोह किन राज्यों से संबंधित है? तो टीटू मीर, इनका एक असली नाम अगर पूछा जाए तो इनका असली नाम था सैयद मीर निसार अली। सैयद मीर निसार अली, इन्हीं को बोला जाता था टीटू मीर। ये एक पीसेंट लीडर थे, पीसेंट लीडर थे, है ना, किसान नेता थे, जिन्होंने आप कह सकते हैं कि 1831 में एक अपराइजिंग को लीड किया था, जिसको हम लोग बोलते हैं नारकेल बेरिया अपराइजिंग। नारकेल बेरिया, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अभी न्यूज़ में भी था, तो इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। नारकेल बेरिया, तो नारकेल बेरिया विद्रोह क्या था एक्चुअली में, इसको हम कई बार कंसिडर करते हैं first armed peasant revolt in India against the British. जो पहला आर्म्ड पीसेंट रिवोल्ट था, है ना, वो था आपका नारकेल बेरिया अपराइजिंग, जिसको, जिसका नेतृत्व तो किसने किया था? सैयद मीर निसार अली ने। एक्चुअली में क्या किया था इन लोगों ने, इन्होंने नारकेल बेरिया में बैम्बू के, या आप कह सकते हैं बांस के किले बना दिए थे ब्रिटिश जो एम्पायर था उसके खिलाफ, और साथ ही साथ जो हिंदू लैंडलॉर्ड्स थे उन्होंने जो फराजीज लोग थे उनको दाढ़ी बना, अगर वो दाढ़ी बढ़ाते थे तो हिंदू लैंडलॉर्ड उसका टैक्स वसूल करते थे, तो इसके विरुद्ध भी उन लोगों ने ये आंदोलन किया था। तो इसी को हम लोग फराजी मूवमेंट के भी नाम से जानते हैं, ध्यान रखिएगा, जो कि आपका 1818 में हुआ था। तो ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं और ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो टीटू मीर का असली नाम सैयद मीर निसार अली, और पूछा जा रहा है कि ये किस राज्य से संबंधित था जो विद्रोह था टीटू मीर वाला। तो फ्रेंड्स टीटू मीर का जो आंदोलन था ये आपका रिलेटेड था पश्चिम बंगाल से, ध्यान रखिएगा, ठीक है। टीटू मीर आंदोलन it is related to Paschim Bengal. Ramoshi विद्रोह ये भी एक पीसेंट रिवोल्ट था और ये था आपका महाराष्ट्र से रिलेटेड। जो रामोसी विद्रोह था एक्चुअली में क्या था वो, कि जो फेमाइन अगर सूखा पड़ जा रहा है, है ना, तो एंटी फेमाइन जो नेचर लैंडलॉर्ड्स के द्वारा या ब्रिटिश के द्वारा यूज किया जाता था उसके विरुद्ध ये विद्रोह था महाराष्ट्र में, ठीक है। तो रामोसी विद्रोह आपका पीसेंट रिवोल्ट था महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन है question number 37, Madras Hindu association, Madras Hindu association की स्थापना कब की गई? आ, और पूछा जा रहा है अगला क्वेश्चन कि देव समाज की स्थापना कहाँ की गई? तो मद्रास हिंदू जो एसोसिएशन था इट इज फाउंडेड बाय, हम लोग कह सकते हैं वीरेशलिंगम पंतुलु, है ना, वीरेशलिंगम पंतुलु। और कब की गई अगर पूछा जाए तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा, 1892। अठारह सौ बानवे में वीर सा, वीरेशलिंगम पंतुलु के द्वारा मद्रास में मद्रास हिंदू एसोसिएशन की स्थापना की गई।
देव समाज की स्थापना किसने की थी? तो बहुत ईजी आप लोग सभी को पता होगा कि देव समाज की स्थापना शिव नारायण अग्निहोत्री के द्वारा अठारह में की गई थी। तो देव समाज शिव नारायण अग्निहोत्री, जो शिव नारायण अग्निहोत्री थे ये किससे प्रभावित थे? तो आप कह सकते हैं कि जो ब्रह्म समाज था, है ना, उसके ये मेंबर थे शिव नारायण अग्निहोत्री, और इन्होंने 1887 में देव समाज की स्थापना की थी उसी के आदर्शों के आधार पर। ठीक है, उसके बाद देव समाज की स्थापना अगर पूछा जाए कहाँ की गई थी, तो देव समाज की स्थापना आपकी लाहौर में की गई थी, ध्यान रखिएगा। ठीक है, अगला है क्वेश्चन नंबर 38, निम्न में से किस अधिनियम द्वारा सिखों, आंग्ल भारतीयों, ईसाइयों एवं यूरोपियों को पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया? By which of the following act had Sikh, Anglo Indian, Christian, Europeans also been provided separate representation? तो ये आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 था, क्योंकि 1909 का जो अधिवेशन था उसमें आप कह सकते हैं कि जो एक्ट था 1909 का, जिसको हम लोग मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के नाम से जानते हैं, उसमें मुस्लिम्स को सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया था। 1919 का जो मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म था उसके द्वारा जो सिख, एंग्लो इंडियन, यूरोपियंस और क्रिश्चियंस थे उनको भी सेपरेट इलेक्टोरेट देने की बात की गई थी, और इसीलिए इसका बहुत ज़्यादा विद्रोह हुआ था। तो इसका सही जवाब जाएगा बी, भारतीय, भारत सरकार अधिनियम 1919। उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर 39, नोहल, नोहक लिकाई जलप्रपात और वातांगवांग जलप्रपात, मतलब नोहक लिकाई वाटरफॉल और वातावांग वाटरफॉल कहाँ पर लोकेटेड है? तो बहुत इंपॉर्टेंट है, सिमिलर नेम है लगभग, तो इसलिए पूछे जाते हैं। तो जो नोहक लिकाई वाटरफॉल है ये आपका मेघालय से एसोसिएटेड है, और जो वांतावांग वाटरफॉल है ये आपका मिजोरम में एस्टेब्लिश किया गया, मतलब मिजोरम में स्थित है। तो नोहक लिकाई वाटरफॉल ये आपका हो जाएगा मेघालय, और जो वात, वा, वांतावांग जलप्रपात है या वांतावांग वाटरफॉल है ये आपका हो जाएगा मिजोरम। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 40, किन दो राज्यों का पुनर्गठन 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को किया गया था? तो अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम। 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को किनका रीऑर्गेनाइजेशन हुआ था? अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम का। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41, पुनमा हिमनद कहाँ पर अवस्थित है? पुनमा हिमनद कहाँ पर सिचुएटेड है, मतलब पुनमा ग्लेशियर के बारे में पूछ रहे हैं कहाँ पर लोकेटेड है। तो ये आपका जो कश्मीर वैली है वहाँ पर आपका पुनमा ग्लेशियर लोकेटेड है। और ताबो मठ कहाँ पर स्थित है? तो ताबो मठ आपका जो स्पीति वैली है यहाँ पर स्थित है। लाहौल स्पीति आपने नाम सुना होगा, तो लाहौल स्पीति कहाँ पर है? ये आपका हिमाचल प्रदेश में, ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो जो आपका पुनमा ग्लेशियर है ये कश्मीर वैली में है, और जो आपका ताबो मोनेस्ट्री है या ताबो मठ है ये कहाँ पर है? ये आपका है स्पीति वैली में, हिमाचल प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42, बहुत इंपॉर्टेंट है, रोहतांग पास किस राज्य में स्थित है? In which state Rohtang pass is located? और अगला क्वेश्चन है in which state is Pangsau pass located? तो पैंगसाऊ दर्रा और रोहतांग दर्रा कहाँ पर है? तो पैंगसाऊ दर्रा फ्रेंड्स आपका अरुणाचल प्रदेश में है, पैंगसाऊ दर्रा अरुणाचल प्रदेश में आएगा, और जो रोहतांग दर्रा है ये आपका हिमाचल प्रदेश में है। ठीक है, रोहतांग हिमाचल प्रदेश में, और जो पैंगसाऊ है ये आपका अरुणाचल प्रदेश में हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद पहली बार राष्ट्रीय वन नीति की घोषणा कब की गई थी? तो ये आपकी 1952 में की गई थी। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान की स्थापना कब की गई थी? तो ये आपका 1984 में किया गया था। तो भारतीय वन प्रबंधन संस्थान 1984 में स्टैब्लिश किया गया था। इंग्लिश में ऐसे हम कह सकते हैं Indian Institute of Forest Management. तो कहाँ पर स्टैब्लिश किया गया था 1987 में, सॉरी 1984 में? तो इसका एस्टेब्लिशमेंट 1984 में हुआ था भोपाल, मध्य प्रदेश में। ठीक है, भोपाल एमपी। तो ये भी पूछा सकता है कि जो Indian Institute of Forest Management है ये कहाँ पर है? तो ये आपका भोपाल में है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44, लहसुन और गाजर। तो बहुत ही फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसको आपको याद ही करना होगा और ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो लहसुन और गाजर के क्रमशः उत्पादन में उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? लहसुन में फ्रेंड्स सबसे प्रथम स्थान पर आपका मैनपुरी है और गाजर के उत्पादन में बुलंदशहर। ठीक है, तो लहसुन के उत्पादन में मैनपुरी में सबसे ज़्यादा लहसुन का उत्पादन होता है और बुलंदशहर में सबसे ज़्यादा गाजर का उत्पादन होता है। भारत के शीर्ष तीन शहद उत्पादक राज्यों का नाम बताना है, तो उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और पंजाब। ये नंबर वन पे उत्तर प्रदेश, फिर पश्चिम बंगाल और फिर पंजाब। ये शीर्ष तीन शहद उत्पादक या फिर top three honey production produce producing states हैं इंडिया में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46, सीमेंट और ग्रेफाइट खनिजों के उत्पादन में वैश्विक स्तर पर भारत के क्रमशः कौन कौन से स्थान है? What are the ranks of India globally in the production of the cement and graphite minerals respectively? तो इंडिया का रैंक ग्लोबली पूरे वर्ल्ड में सीमेंट और ग्रेफाइट के प्रोडक्शन में कौन सा है? सीमेंट के प्रोडक्शन में फ्रेंड्स इंडिया का रैंक दूसरा है और जो ग्रेफाइट है उसके प्रोडक्शन में इंडिया का रैंक चौथा है। ठीक है, सीमेंट प्रोडक्शन में दूसरा और ग्रेफाइट में चौथा। अगला है आपका 47, निम्न में, निम्न में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? यहाँ पर एक्चुअली कंट्री और कैपिटल दिया हुआ है। तो किर्गिस्तान बिश्केक, जो पोर्चुगाल है उसका लिस्बन, केनिया का नैरोबी है, पर दक्षिण कोरिया या साउथ कोरिया का आपका प्योंगयांग नहीं है। साउथ कोरिया का है सियोल। ठीक है, प्योंगयांग कहाँ का है? नॉर्थ कोरिया का। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही नहीं है? आपका जो थर्ड ऑप्शन है सी, ये सही नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48, कायरो शहर और बगदाद शहर की नदियों के किनारे स्थित है। तो फ्रेंड जो कायरो शहर ये आपका इजिप्ट में है और इजिप्ट में कौन सी नदी बहती है आप सभी को पता है, नील नदी, है ना। लेकिन जो बगदाद शहर है आपका इराक में है और बगदाद शहर किस नदी के किनारे है? तो ये आपका टिग्रिस के किनारे है, तो ये तो हो नहीं सकता, तो अब डी ऑप्शन बचा, है ना। तो जो आपका कायरो है ये आपका नील नदी के किनारे हो जाएगा और जो बगदाद है ये आपका टिग्रिस रिवर। बगदाद कहाँ पर है? इराक में, ध्यान रखिएगा। कायरो कहाँ पर है? इजिप्ट में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 49 पे। तो क्वेश्चन नंबर 49 कहता है स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में खाद्य एवं कृषि मंत्री और रक्षा मंत्री के पद पर किन व्यक्तियों को सुनिश्चित किया गया था? Who were given the post of food and agriculture minister and defence minister in the first cabinet of independent India. तो फ्रेंड जो फूड एंड एग्रीकल्चरल मिनिस्टर थे वो कौन थे? फूड एंड एग्रीकल्चर मिनिस्टर आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। वहीं पर अगर डिफेंस मिनिस्टर की बात करें first cabinet of independent India में, तो डिफेंस मिनिस्टर थे सरदार बलदेव सिंह। तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और सरदार बलदेव सिंह, बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 50, संविधान की कौन सी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्यों को जो जनजातीय क्षेत्र के प्रशासन के बारे में उपबंध दिए गए हैं, है ना, administration of tribal areas in Assam, Meghalaya, Tripura and Mizoram. In which schedule of the constitution have provisions relating to the administration of tribal areas in Assam, Meghalaya, Tripura, Mizoram. तो ये आपका फ्रेंड सिक्स्थ शेड्यूल है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, सिक्स्थ शेड्यूल। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51, भारतीय संविधान में संसदीय शासन और मूल अधिकार के किन देशों के संविधान से लिए गए हैं? तो जो आपका इंडियन पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट है उसमें जो पार्लियामेंट्री टाइप ऑफ गवर्नमेंट है ये ब्रिटेन से लिया गया है, और जो फंडामेंटल राइट है इसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर 52 है, किस संविधान संशोधन के द्वारा राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और लोकसभा अध्यक्ष से संबंधित विवादों को न्यायालय के क्षेत्राधिकार से बाहर रखा गया है? By which amendment act have the disputes relating to the president, vice president, prime minister and speaker has been placed beyond the scope of the judiciary, है ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा friends thirty ninth constitution amendment act 1975। जो आपका president, vice president, prime minister, speaker, इनसे रिलेटेड डिस्प्यूट्स होते हैं वो आपके जुडिशरी के जो जुडिक्शन है उससे बाहर रखे जाएँगे। ये बात कौन सुनिश्चित करता है? उनतालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1975। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53, ग्राम पंचायतों का संगठन मतलब ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया जाता है? तो आपका आर्टिकल 40 हो जाएगा, जो कि आपका गांधीयन प्रिंसिपल पर भी आधारित है, है ना। जो आपके डीपीएसपीज हैं उसमें कुछ प्रिंसिपल्स गांधीयन हैं और भी कुछ प्रिंसिपल्स आपके सोशलिस्ट हैं। तो जो आपका आर्टिकल 40 है गांधीयन प्रिंसिपल आपका ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत। संसद का गठन किस अनुच्छेद के अंदर किया जाता है? तो आर्टिकल 79 जो कि बताता है कि जो संसद होगी, पार्लियामेंट होगी, it shall be consist of president, Lok Sabha and Rajya Sabha. ठीक है, तो ये बात कहाँ लिखी गई? आर्टिकल 79 में। पूर्वी क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? पूर्वी क्षेत्रीय परिषद का मुख्यालय पूछा जा रहा है, मतलब अगर इंग्लिश में हम इसको बात करें तो ये आपका कहलाएगा eastern zonal council. Eastern zonal council. तो पहले कितने जोनल काउंसिल हैं टोटल? तो टोटल 5 जोनल काउंसिल है फ्रेंड्स। नॉर्दर्न जोनल काउंसिल है ना, सदर्न, सेंट्रल, ये तीन हो गए, वेस्टर्न और ईस्टर्न। तो ये टोटल 5 जोनल काउंसिल हैं। उसके बाद एक अलग जोनल काउंसिल बनाया गया है नॉर्थ ईस्ट जो स्टेट्स हैं उनके लिए, तो उस पर भी हम चर्चा नहीं करेंगे। ये सारे जोनल काउंसिल का चेयरमैन कौन होता है? तो वो होता है होम मिनिस्टर, है ना, जो गृह मंत्री होता है वो आपका चेयरमैन होता है। जो आपका पूर्वी जोनल काउंसिल है, ईस्टर्न जोनल काउंसिल है, इसमें टोटल 4 स्टेट्स रखे गए हैं। वो 4 स्टेट्स कौन से हैं? तो इसमें आपके आ जाएँगे बिहार, झारखंड, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल। बिहार, झारखंड, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल। अगर पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश आपका किस जोनल काउंसिल में आता है, तो आपका सेंट्रल जोनल काउंसिल में आता है Uttar Pradesh along with Chhattisgarh, Uttarakhand and Madhya Pradesh. ठीक है, तो इतना आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए। तो पूर्वी क्षेत्रीय जो जोनल काउंसिल है, पूछ रहा है कि वो कितने मेंबर से मिलकर के बना हुआ है? तो अभी हम लोगों ने बात की है चार, है ना, टोटल चार मेंबर से मिलकर के बना हुआ है। और अगर पूछा जाए कि हेडक्वार्टर इसका कहाँ पर है ईस्टर्न जोनल काउंसिल का, तो वो आपका कलकत्ता में है। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 55, उत्तर प्रदेश की पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई कितनी है? मतलब वेस्ट टू ईस्ट जो लेंथ है वो कितना है, और पूछा गया है दक्षिण से उत्तर तक की लंबाई कितनी है, तो 650 बाई 240 किलोमीटर आप कह सकते हैं। पूरब से पश्चिम है आपका 650 और उत्तर से दक्षिण है 240 किलोमीटर। ठीक है, इसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर 56, उत्तर प्रदेश के सबसे पश्चिमी जिले का नाम बताना है। तो उत्तर प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला वेस्टर्न जो डिस्ट्रिक्ट है वो आपका शामली है। और कौन सा जिला झारखंड राज्य की सीमा को स्पर्श करता है? तो फ्रेंड्स एकमात्र जिला है सोनभद्र जो कि झारखंड की सीमा को स्पर्श करता है उत्तर प्रदेश का। तो उत्तर प्रदेश का एकमात्र जिला है सोनभद्र जो कि झारखंड को स्पर्श करता है या एक बाउंड्री बनाता है। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57। क्वेश्चन नंबर 57 क्या है? संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना कब की गई? और इसी में एक और क्वेश्चन दिया गया है कि Uttar Pradesh migrant resource centre कहाँ पर है? तो Uttar Pradesh migrant resource centre आपका लखनऊ में, ध्यान रखिएगा। अभी कोविड के टाइम पे काफी न्यूज में था। तो उत्तर प्रदेश जो माइग्रेंट रिसोर्स सेंटर ये आपका लखनऊ में है। और संपूर्णानंद कारागार प्रशिक्षण संस्थान ये आपका, इसकी स्थापना कब की गई थी? तो 1940 में की गई थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमीरपुर और मुरादाबाद किन दो नदियों के किनारे स्थित हैं? तो हमीरपुर आपका यमुना नदी के किनारे है और जो मुरादाबाद है वो आपका रामगंगा नदी के किनारे है। तो हमीरपुर एक्चुअली में यमुना और बेतवा का जो संगम है उसके बैंक पर स्थित है, है ना। केन बेतवा सिंध चंबल ये आपकी यमुना नदी की ट्रिब्यूटरी है। और पूछा जाए कौन सी ट्रिब्यूटरी है, राइट बैंक या लेफ्ट बैंक? तो आपकी जो बेतवा है, केन बेतवा सिंध चंबल, ये आपकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी, ध्यान रखिएगा। ठीक है, और वहीं पर जो रामगंगा नदी है इसके किनारे पर आपका मुरादाबाद स्थित है। तो सही जवाब हो जाएगा इसका C, on the bank of which river Hamirpur and Moradabad are located. तो इसका आंसर हो जाएगा सी, यमुना बेतवा का संगम और रामगंगा नदी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59, सागरताल झील और रामताल झील उत्तर प्रदेश में कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स रामताल झील आपका मेरठ में, ध्यान रखिएगा, और जो सागरताल झील है ये आपका बदायूं में है। ठीक है, तो रामताल झील आपका मेरठ में, सॉरी रामताल झील आपका मेरठ में हो जाएगा, और सागर ताल झील जो है या सागर ताल लेक कहाँ पर है? तो ये आपका बदायूं में है। ठीक है, आंसर इसका हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60, रानीपुर वन्य जीव विहार ये आपका चित्रकूट में है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। रानी जीव वन्यपुर विहार ये आपका चित्रकूट में है, और महावीर स्वामी वन्य जीव विहार जो है आपका ललितपुर में है। मतलब रानीपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अगर पूछा जाए तो ये आपका चित्रकूट हो जाएगा, और महावीर स्वामी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये आपका ललितपुर में है। ठीक है, तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, चित्रकूट और ललितपुर। अगला क्वेश्चन है रामताल हवाई अड्डा, सॉरी रामलला हवाई अड्डा और पलिया हवाई अड्डा। तो पलिया आपका लखीमपुर खीरी में है, तो पलिया जो एयरपोर्ट है ये भी आपका लखीमपुर खीरी में है, ठीक है। पलिया हवाई अड्डा आपका लखीमपुर खीरी में हो जाएगा और जो रामलला हवाई अड्डा है ये आपका फैजाबाद में हो जाएगा, ठीक है। तो रामलला हवाई अड्डा फैजाबाद, जो कि अब अयोध्या आप कह सकते हैं, और जो आपका पलिया हवाई अड्डा है तो पलिया आप कह सकते हैं लखीमपुर खीरी का एक ब्लॉक है और वहीं पर आपका पलिया हवाई अड्डा है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62, पोंग डैम आर्द्र भूमि क्षेत्र, है ना, मतलब पोंग डैम वेटलैंड एरिया और कांजली आर्द्र भूमि क्षेत्र या फिर कंजली वेटलैंड एरिया, ये कहाँ पर लोकेटेड है? तो जो आपका पोंग डैम है, ध्यान रखिएगा ये आपका हिमाचल प्रदेश में है और ये दोनों ही वेटलैंड रामसर जो समझौते हैं उसमें शामिल किए गए हैं, ठीक है। जो रामसर साइट्स हैं इंडिया में टोटल 46 है ना, तो इनमें से आपका जो पोंग डैम आर्द्र भूमि क्षेत्र है या पोंग डैम वेटलैंड एरिया है ये आपका हिमाचल प्रदेश में, और जो कंजली है ये आपका है पंजाब में, ठीक। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63, देवी कोड़ा मैंग्रोव वनस्पति स्थल और रामनद मैंग्रोव वनस्पति स्थल। देवी कोड़ा मैंग्रोव साइट या फिर रामनद मैंगो मैंग्रोव साइट ये कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड देवी कोड़ा आपका उड़ीसा में है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। देवी कोड़ा आपका उड़ीसा में है और जो रामनद मैंग्रोव साइट है ये आपका तमिलनाडु में है। तो Devi Koda mangrove site Orissa and Ramnad mangrove site ये आपका तमिलनाडु, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64, राष्ट्रीय व्यापक वायु गुणवत्ता मापदंड को नवंबर 2009 में संशोधित करने के बाद इसमें 12 प्रदूषकों को शामिल किया गया था। कौन सा प्रदूषक शामिल नहीं है? तो लेड, आर्सेनिक, कार्बन मोनोऑक्साइड ये सारे ही शामिल हैं। कैडमियम इसमें शामिल नहीं किया गया, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो कैडमियम आपको एलिमिनेट करना था। जो आपका air quality, national ambient air quality standard था, उसमें जो 12 पॉल्यूटेंट्स थे उसमें आपका कैडमियम शामिल नहीं है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा बी कैडमियम। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 65, पोलीगाला और एबुली, एबुटिलोन पौधे की दो अति संकटग्रस्त प्रजातियां हैं, मतलब पोलीगाला और Abutilon, they are the two critically endangered species of plants. In which state they are found, किस स्टेट में पाए जाते हैं? तो फ्रेंड जो आपका पोलीगाला है ये आपका गुजरात में पाया जाता है, ध्यान रखिएगा, और जो आपका एबुटिलोन है ये आपका तमिलनाडु में पाया जाता है, ठीक है। पोलीगाला ये आपका गुजरात में हो जाएगा और जो एबुटिलिन है ये आपका तमिलनाडु में है। They are critically endangered species of plants. ये भी पूछा जा सकता है कि जो पोलीगाला या एबुटिलिन है ये न्यूज में था अभी, तो ये किसकी स्पीसीज है? तो ध्यान रखिएगा ये प्लांट की स्पीसीज है, प्लांट या पौधों की प्रजाति है। पोलीगाला आपका गुजरात में और जो एबुटिलिन है ये तमिलनाडु में। राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो राष्ट्रीय राजीव गांधी राष्ट्रीय उद्यान या फिर कुद्रेमुख राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय राजीव गांधी नेशनल पार्क और कुद्रेमुख नेशनल पार्क, तो ये दोनों ही आपके कर्नाटक में है। कुद्रेमुख आप सभी को याद होगा कर्नाटक, तो एक और याद कर लीजिएगा राजीव गांधी नेशनल पार्क, ये दोनों ही आपके कर्नाटक में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67, पांगोलखा वन्यजीव अभ्यारण्य मतलब पांगोलखा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और सिपाही जाला मतलब सिपाही जाला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये दोनों ही कहाँ पर स्थित है? तो जो आपका पेंगोलखा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये आपका है सिक्किम में, ध्यान रखिएगा पेंगोलखा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये आपका सिक्किम में है। और जो सिपाही झाला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये आपका त्रिपुरा में है, ठीक है। तो सिपाही झाला त्रिपुरा और जो पेंगोलखा वन्यजीव अभ्यारण्य है या फिर पेंगोलखा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये आपका सिक्किम में है। आगे बढ़ते हैं friends, question number 68, Orang tiger reserve और बुक्सा टाइगर रिजर्व कहाँ पर स्थित है? तो बुक्सा टाइगर रिजर्व आपका पश्चिम बंगाल में है, आप सभी को पता है। ओरेंग टाइगर रिजर्व आपका असम में होगा, तो ध्यान रखिएगा ओरेंग टाइगर रिजर्व असम और जो बुक्सा टाइगर रिजर्व है ये आपका पश्चिम बंगाल, ठीक है, वेस्ट बंगाल। अगला क्वेश्चन है 69, वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम से किस प्रकार की फाइल बनाई जाती है? तो आपको पता है डॉक्यूमेंट फाइल है ना, वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम जो होता है उससे डॉक्यूमेंट फाइल बनाई जाती है डॉट डीओसी। और पूछा जा रहा है कि टेक्स्ट आधारित डॉक्यूमेंट तैयार करने वाले सॉफ्टवेयर को क्या कहते हैं? तो आपका वर्ड प्रोसेसर होता है। जो टेक्स्ट आधारित डॉक्यूमेंट्स होते हैं उनको तैयार करने के लिए वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर का यूज किया जाता है। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। डॉक्यूमेंट क्रिएट करने के लिए किस कमांड का यूज किया जाता है? तो न्यू प्लस सिटी, न्यू जो, सॉरी, न्यू जो होता है, है ना, इसका यूज किया जाता है डॉक्यूमेंट या नए डॉक्यूमेंट को क्रिएट करने के लिए। और जो यूजर द्वारा टेक्स्ट की सेंटरिंग के लिए किस शॉर्ट की का प्रयोग किया जाता है? Short key is used for the centering of text by the user. तो ध्यान रखिएगा, अगर आप सीट, जैसे आपने कुछ लिखा है, ठीक है, सपोज कीजिए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आपने कोई दो तीन लाइनें लिखी, एक पैराग्राफ लिखा, अब तीन, इसके टोटल चार आपको दिखेंगे कि चार मोड में आप इसे एस्टेब्लिश कर सकते हैं। या तो आप लेफ्ट में आप इसको ए, मतलब लेफ्ट में अलाइन कर दीजिए, या फिर आप राइट में अलाइन कर दीजिए, या फिर सेंटर में अलाइन कर दीजिए, या फिर इसको आप स्प्रेड कर दीजिए पूरे अपने पैराग्राफ को उस पूरे स्पेस में। लेफ्ट लाइन अलाइनमेंट का मतलब होता है कि लेफ्ट में आपको एक सीधी लाइन दिखेगी और ये आपके सारे स्टेटमेंट ऐसे लिखे रहेंगे, इसमें राइट अलाइनमेंट नहीं होता है। राइट अलाइनमेंट का मतलब है कि आपका टेक्स्ट ऐसे अरेंज हो जाएगा, है ना, ऐसे। राइट में ये आगे पीछे नहीं बढ़ा दिखेगा, लेकिन जो लेफ्ट है वहां पर ये अलाइनमेंट नहीं होगा। सेंटर का मतलब होता है कि जो भी टेक्स्ट है वो आपका सेंटर में इस तरह से आ जाएगा, ऐसे ऐसे। तो लेफ्ट के लिए C T R L L दबाते हैं, सेंटर के लिए C T R L E दबाते हैं, और जो अगर राइट में आपको लाना है तो C T R L R दबाएंगे, ठीक है। तो ये आपका कुछ शॉर्ट कीज होते हैं जिसका यूज किया जाता है डॉक्यूमेंट्स क्रिएट करने के लिए। अगर आप C T R L plus A दबा देंगे, सी टी आर एल या इसको कंट्रोल भी बोला जाता है, कंट्रोल प्लस ए अगर आप दबाएंगे तो सारा पूरा डॉक्यूमेंट आपका सिलेक्ट हो जाएगा एक बार में, पूरी फाइल आपकी सेलेक्ट हो जाएगी। C T R L plus X अगर आप दबा देंगे, C T R L plus X, तो सब कुछ कट हो जाएगा, ध्यान रखिएगा कट होगा। अब इसके बाद अगर आप C T R L plus V दबाएंगे तो जो भी कट हुआ था वो सारा पेस्ट हो जाएगा। तो ये कुछ शॉर्ट कीज होती हैं जो कि काफ़ी यूजफुल होती हैं अगर आपको डॉक्यूमेंट प्रिपेयर करते हो।
71 क्वेश्चन है आपका कि वर्ड डॉक्यूमेंट का फ़ाइल एक्सटेंशन क्या होता है, तो डॉट डीओसी मैंने आपको बताया था। और पूरे डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करने के लिए अभी मैंने आपको बताया कंट्रोल ए दबाया जाता है, ठीक है। पूरे डॉक्यूमेंट को अगर आपको सेलेक्ट करना है तो आप कंट्रोल ए की प्रेस करेंगे, C T R L plus A, तो पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद अगर आप इसे C T R L plus X कर देंगे या कंट्रोल प्लस एक्स तो कट हो जाएगा, और कंट्रोल प्लस वी कर देंगे तो ये पूरा कहीं पर भी पेस्ट हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72, निम्न में से कौन सा शब्द एम एस वर्ड से संबंधित नहीं है? तो जो स्लाइड शो है ये आपका एम एस पावर पॉइंट से, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट का वर्ड है जो स्लाइड शो है, ये वर्ड से रिलेटेड नहीं है। एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में अक्षरों के नीचे लाइन क्या प्रदर्शित करती है? तो अगर कोई डॉक्यूमेंट आप लिख रहे हैं और उसमें रेड कलर की ऐसे लाइन, जिगजैग लाइन बनी आती है तो ये आपका एरर को दिखाती है, है ना, कि जो स्पेलिंग है उसमें कोई एरर है, तो स्पेलिंग एरर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 73 आपका कि डीवीडी का पूरा फुल फॉर्म क्या होता है? डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, याद रखिएगा डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, ये आपका डीवीडी होता है, ठीक है। और स्थायी स्टोरेज या फिर परमानेंट स्टोरेज डिवाइस कौन सी होती है? तो आपकी हार्ड डिस्क होती है, ठीक है। 74 है फ्रेंड्स कि कौन सा शब्द गीगो से संबंधित है, है ना। एनालॉग वर्ल्ड में इसका यूज किया जाता है गार्बेज इन गार्बेज आउट के द्वारा। तो इसमें फ्रेंड्स एक्यूरेसी देखी जाती है, तो एक्यूरेसी इससे रिलेटेड है, ध्यान रखिएगा, गार्बेज इन गार्बेज आउट आपका एक्यूरेसी रिलेटेड वर्ड है। और विश्व का सर्वप्रथम सुपर कंप्यूटर यह आपका 1975 में डेवलप किया गया था, ठीक है। इंडिया का प्रथम सुपर कंप्यूटर परम कह सकते हैं। और आज के टाइम पे अगर फास्टेस्ट सुपर कंप्यूटर कौन सा है तो वो आपका फुगाकू है, ध्यान रखिएगा फुगाकू, और ये कहाँ का है? ये जापान का है, है ना। करंट टाइम में fastest super computer of the world आपका फुगाकू है, ये आपका जापान ने डेवलप किया है। उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75, उत्तर प्रदेश के किस शहर में देश के सबसे पहले लॉजिस्टिक और इंटीग्रेटेड सपोर्ट ट्रांसपोर्ट हब का निर्माण किया गया है? तो आपका इसका आंसर हो जाएगा ग्रेटर नोएडा बी, है ना। ग्रेटर नोएडा में देश का सबसे पहला लॉजिस्टिक और इंटीग्रेटेड ट्रांसपोर्ट हब विकसित किया गया है, है ना। First logistic integrated transport hub Greater Noida में विकसित किया गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76, हाल ही में इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को बढ़ावा देने के लिए स्विच दिल्ली अभियान किसने शुरू किया है? Recently who has started Switch Delhi campaign to promote electric vehicles? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका अरविंद केजरीवाल, है ना, जो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं अरविंद केजरीवाल, उनके द्वारा स्टार्ट किया गया है। 77 क्वेश्चन आपका कि सर्वोदय योजना का प्रतिपादन किसने किया था? तो सर्वोदय योजना का प्रतिपादन ये आपका जयप्रकाश नारायण जी ने किया था। और in which year was the people's plan launched? जन योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो ये आपकी की गई थी 1945 में, ठीक है। सर्वोदय योजना जयप्रकाश नारायण से एसोसिएटेड है और जो जन योजना है पीपल्स प्लान है, इसे 1945 में लॉन्च किया गया था। नरसिम्हन समिति और पिंटो समिति किससे संबंधित है? तो फ्रेंड जो पिंटो कमेटी थी, ध्यान रखिएगा पिंटो कमेटी ये आपकी शिपिंग इंडस्ट्री से रिलेटेड है। अब शिपिंग इंडस्ट्री आप खोज लीजिए इसमें कहाँ है आंसर में, तो ये है आपका शिपिंग इंडस्ट्री, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। और आपको पता ही है कि जो नरसिम्हन कमेटी थी ये आपकी बैंकिंग रिफॉर्म से रिलेटेड है, बैंकिंग सुधार और नौवहन उद्योग, ठीक है।
अगला क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर 79, निम्न में से किन मानक प्रमाण पत्रों का प्रयोग क्रमशः गुणवत्ता मापन के लिए और आभूषणों की शुद्धता के लिए किया जाता है? तो फ्रेंड ध्यान, ध्यान रखिएगा, जो क्वालिटी मेजरमेंट होता है ये आपका आई एस ओ 9001 होता है, और जो आपका किसी भी ज्वेलरी की प्योरिटी का मानक होता है वो आपका आई एस ओ बानवे सौ दो होता है, है ना, आई एस ओ बानवे सौ दो। उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है, इसका सही जवाब हो जाएगा A, I S O nine thousand one and I S O nine thousand two hundred two, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 80 है आपका ओपेक, ओ पी ई सी, है ना, organisation of petroleum exporting countries, इसका जो मुख्यालय है ध्यान रखिएगा वो कहाँ पर है, ये आपका वियना में है। और वहीं पे फिर पूछ दिया एपेक, है ना, A P E C, Asia Pacific Economic Corporation, जो इसका मुख्यालय है ये आपका सिंगापुर में है। तो जो ओपेक है, organisation of petroleum exporting countries, इसका मुख्यालय ऑस्ट्रिया वियना में है, और जो आपका एपेक है, एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन, इसका मुख्यालय आपका सिंगापुर में है। अगला क्वेश्चन है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन और भारतीय नौवाहन निगम की स्थापना कब की गई? When were the power finance corporation और shipping corporation of India establish? तो पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन इसकी स्थापना हुई थी 1986 में, है ना। Power corporation, power finance corporation की स्थापना 1986 में हुई थी और शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी 1961 में। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 82, लोक कार्यक्रम एवं ग्रामीण प्रौद्योगिकी संवर्धन परिषद, council for advancement of people's action and rural technology कब स्टेब्लिश की गई थी? तो इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1986 में, 1 सितंबर 1986 में। And where its headquarter located? तो इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। Council for advancement of people's action and rural technology, इसका जो हेडक्वार्टर है आपका न्यू दिल्ली में होता है, 1986 में इसको एस्टेब्लिश किया गया था। 83 आपका आनंदीबेन पटेल ने अक्टूबर 2020 में कहां पर एक महिला सुरक्षा अभियान सिटी, सेफ सिटी प्रोजेक्ट का शुभारंभ किया था? तो सेफ सिटी प्रोजेक्ट जो कि आपका आनंदीबेन पटेल के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था, ये आपका लखनऊ में किया गया था, ध्यान रखिएगा, है ना। यूपी का कैपिटल जो है आपका लखनऊ, वहां पर यह ऑर्गेनाइज किया गया था। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 84, आईआईटी मद्रास के डेयरी टेक स्टार्टअप स्टे स्टेलैप्स ने किस राज्य में डेयरी किसानों के लिए अपनी तरह का पहला पूरी तरह से स्वचालित डायरेक्ट भुगतान प्लेटफॉर्म मोपले, मोपे लॉन्च किया है? In which state the IIT Madras dairy tech startup Stellapps has launched the first of its kind fully attempt automated direct payment platform Mopay. मतलब ये आईआईटी मद्रास का एक डेयरी टेक स्टार्टअप है स्टेलैप्स, इसने ये मोपे किस राज्य में लॉन्च किया है जो कि एक डायरेक्ट पेमेंट प्लेटफॉर्म है, ठीक है। तो फ्रेंड्स का सही जवाब हो जाएगा राजस्थान। आईआईटी मद्रास के द्वारा, या फिर आप कह सकते हैं आईआईटी मद्रास के जो डेयरी टेक स्टार्टअप है स्टेलैप्स, इनके द्वारा मोपे लॉन्च किया गया है राजस्थान में, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग को याद करना होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 85, दो दिवसीय कार्यक्रम गुड़ महोत्सव या जयगिरी फेस्टिवल का उद्घाटन 6 मार्च 2021 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी द्वारा कहाँ पर किया गया है? तो फ्रेंड्स दो दिवसीय कार्यक्रम गुड़ महोत्सव या जैगरी फेस्टिवल का उद्घाटन लखनऊ में किया गया है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो सही जवाब हो जाएगा सी, लखनऊ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 86, एशिया पावर इंडेक्स 2020 में भारत को कौन सा स्थान दिया गया है? What is the rank of India in the Asia power index 2020? तो फ्रेंड्स यहाँ पर भारत का स्थान चौथा है, ठीक है, फोर्थ पोजीशन है इंडिया का एशिया पावर इंडेक्स में। पहली पोजीशन पे आपका अमेरिका है, यूनाइटेड स्टेट्स, दूसरे पे है चाइना, थर्ड पे जापान और फोर्थ पे है आपका इंडिया। अगला क्वेश्चन है 87, निम्नलिखित में से विश्व का पहला देश कौन सा बन गया है जिसने बिटकॉइन को लीगल टेंडर के रूप में मान्यता दी है? तो बिटकॉइन को हाल ही में लीगल टेंडर के रूप में मान्यता दी है अल सल्वाडोर ने, ध्यान रखिएगा ई एल सल्वाडोर या अल सल्वाडोर के द्वारा ये मान्यता दी गई है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 88, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड का थ्री जीवा थर्टी सिक्सवां स्थापना दिवस कब मनाया गया है? तो which rank has India been given in the global hunger index 2020 and what has the thirty six raising day of the national security guard been celebrated recently? दो क्वेश्चन है यहाँ पर। पहला, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 में भारत का जो स्थान है फ्रेंड्स वो है आपका नाइन्टी फोर्थ, चौरानवे स्थान है भारत का ग्लोबल हंगर इंडेक्स में, जो कि इफ्करी आप जानते होंगे के द्वारा लॉन्च किया जाता है। और जो थर्टी सिक्स रेजिंग डे या फिर राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड का छत्तीसवां स्थापना दिवस मनाया जाता है 16 अक्टूबर को, ठीक है। तो इसका आंसर होगा 16 अक्टूबर और नाइन्टी फोर्थ पोजीशन इंडिया का है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 89 है friends, India smart cities award प्रतियोगिता 2020 के अनुसार देश के किस राज्य ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? तो स्मार्ट सिटीज अवार्ड प्रतियोगिता 2020 के अनुसार उत्तर प्रदेश का प्रथम स्थान है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 90, the ballad of belongings पुस्तक के लेखक का नाम बताइए। Name the author of the book the battle of belongings, है ना, बैटल ऑफ बिलोंगिंग्स है यहाँ पर, ध्यान रखिएगा, बैटल ऑफ बिलोंगिंग्स। और दूसरा क्वेश्चन इसी में कि Manoj Sinha is recently announced to start the programme my town my pride. Manoj Sinha is the lieutenant governor of which of the following state और यूनियन टेरिटरी। मतलब मनोज सिन्हा ने हाल ही में एक माई टाउन माई प्राइड का कार्यक्रम शुरुआत किया है और मनोज सिन्हा किस राज्य के या केंद्र शासित प्रदेश के राज्यपाल हैं। देखिए दो क्वेश्चन यहाँ पर भी हैं। The battle of the belongings ये बुक किसकी है? तो ये बुक है फ्रेंड्स शशि थरूर की। The battle of the belongings book है थरूर, शशि थरूर की। और मनोज सिन्हा आपके जम्मू एंड कश्मीर के उपराज्यपाल हैं, ध्यान रखिएगा, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं जम्मू एंड कश्मीर के मनोज सिन्हा। और मनोज सिन्हा ने हाल ही में अभी माई टाउन माई प्राइड कार्यक्रम शुरू किया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 91, हाल ही में डेनमार्क ने विश्व का सबसे ऊँचा रेत का किला बनाकर Guinness book of world record बनाया है। इस रेत के महल की ऊंचाई कितनी है? तो दोनों यहाँ पर चीजें इंपॉर्टेंट है कि किसने विश्व का सबसे ऊँचा रेत का किला बनाया है, तो ये बनाया है आपका डेनमार्क ने हाल ही में, और ये बना करके इसने Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज किया है, जिसकी ऊंचाई है आपकी इक्कीस दशमलव एक छह मीटर, ठीक है, इक्कीस दशमलव एक छह metre. World's tallest sand castle built in Denmark and has set a new Guinness Book of World Record and its height is 21.16 metre. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 92, जुलाई 2021 में हंगरी के बुडापेस्ट में आयोजित कैडेट विश्व चैंपियनशिप में 73 किलोग्राम वर्ग में किस भारतीय जूनियर पहलवान ने स्वर्ण पदक जीता है? Which Indian junior wrestler won a gold medal in 73rd KG category at a cadet world championship held in Budapest Hungary in July 2021? तो फ्रेंड्स का सही जवाब है प्रिया मलिक, है ना। प्रिया मलिक 73 किलोग्राम वर्ग में इन्होंने विश्व चैंपियनशिप आयोजित की गई थी हंगरी बुडापेस्ट में, वहाँ पर इन्होंने गोल्ड मेडल या स्वर्ण पदक जीता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 93, नेशनल मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव 2021 के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? Which with reference to the national metrology conclave 2021 which statement is are correct? पहला है आपका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 4 जनवरी 2021 को नेशनल मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव का वर्चुअल उद्घाटन किया। Prime minister Narendra Modi virtually inaugurated the national metrology conclave on twenty fourth January 2021। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। अगला स्टेटमेंट है इसमें कि राष्ट्रीय मेट्रोलॉजी कॉन्क्लेव 2021 का विषय था राष्ट्र के समावेशी विकास के लिए metrology. The theme of the National Metrology Conclave 2021 is metrology for the inclusive growth of the nation. तो फ्रेंड्स के दोनों ही ऑप्शन करेक्ट हैं, बोथ वन एंड टू इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 94, किस देश के द्वारा प्रदूषण फैलाने वाले उद्योग के उत्सर्जन पर नजर रखने के लिए एक नए प्लेटफॉर्म को स्थापित किया गया है? Which country will set up a new platform to track emission of polluting industries? तो फ्रेंड्स ये स्टेप लिया गया है चाइना के द्वारा। ठीक है, इसका सही जवाब होगा डी चाइना। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 95, हाल ही में भारत ने चाबहार दिवस कब मनाया है? तो recently when the India celebrated Chabahar day. तो फ्रेंड्स हाल ही में चाबहार दिवस आपका 4 मार्च 2021 को मनाया गया है। जल्दी से आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए चाबहार पोर्ट किस कंट्री में स्थित है। ठीक है, चाबहार पोर्ट किस कंट्री में या चाबहार बंदरगाह किस देश में स्थापित किया गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 96, हाल ही में किसने 2025 तक टीबी मुक्त भारत का लक्ष्य प्राप्त करने के लिए ट्राइबल टीबी इनिशिएटिव पहल की शुरुआत की है? Recently who launch the tribal TB initiative in pursuit of TB Mukt Bharat by 2025। तो फ्रेंड डॉक्टर हर्षवर्धन, जो सेंट्रल मिनिस्टर हैं आपके डॉक्टर हर्षवर्धन, इनके द्वारा हाल ही में ट्राइबल टीबी इनिशिएटिव पहल की शुरुआत की गई है और लक्ष्य क्या रखा गया है कि 2025 तक भारत को टीबी मुक्त करना है, टीबी मुक्त भारत बाय 2025। अगला क्वेश्चन है 97, कौन सा कथन सही है? पहला है आपका हाल ही में विद्युत मंत्रालय के अंतर्गत power grid corporation of India limited ने एक ई ट्रेडिंग पोर्टल प्रणाली या प्रणीत लॉन्च की है, पहला स्टेटमेंट है। और दूसरा, इसी को इंग्लिश में अगर पढ़ें तो recently power grid corporation of India limited under the ministry of power launch an e trading portal Praneet. तो ई ट्रेडिंग पोर्टल प्रणीत आपका किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? पहला स्टेटमेंट कह रहा है power grid corporation of India limited के द्वारा। और दूसरा स्टेटमेंट है 10 मई 2021 को भाजपा नेता हिमंत बिस्वा शर्मा ने असम के 15वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिया है। In tenth May 2021 BJP leader Himanta Biswa Sarma was sworn in as the fifteenth chief minister of Assam. तो फ्रेंड्स इसके दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं, ध्यान रखिएगा, both A and B are correct. ठीक है, तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। तो इसमें पोर्टल का नाम याद रखिएगा, जो प्रणीत पोर्टल है, जिसको हम लोग प्रणीत भी कह सकते हैं, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? Power grid corporation of India limited के द्वारा, जो कि आपका मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंतर्गत आता है प्रणीत पोर्टल। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 98। हाल ही में दुनिया के पहले थ्री डी प्रिंटेड स्टील पैदल यात्री पुल का अनावरण कहाँ पर किया गया है? Recently where has been unveiled the world first three D printed steel foot bridge. तो फ्रेंड्स पहला three D printed steel foot foot bridge जो है ये आपका एम्स्टर्डम में बनाया गया है। ठीक है, एम्स्टर्डम कहाँ पर है? तो नीदरलैंड है ना, नीदरलैंड एम्स्टर्डम में आपका पहला three D printed steel foot bridge का निर्माण किया गया है। अगला क्वेश्चन है 99, हाल ही में उत्तर प्रदेश के किस शहर में दिव्यांगों के लिए देश में अपनी तरह का पहला स्टेडियम बनाया गया है? Recently in which city of the Uttar Pradesh the first stadium of its kind in the country has been built for the differently abled और दिव्यांग? तो इसका सही जवाब होगा फ्रेंड्स लखनऊ, है ना। हाल ही में लखनऊ में आप कह सकते हैं देश का पहला दिव्यांग स्टेडियम बनाया गया है दिव्यांगों के लिए, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 100। 4 मार्च 2021 से किस राज्य ने 3 राष्ट्रीय उद्यानों में रात्रि सफारी शुरू की है? Which state government has started a night safari in 3 national parks from 4th of March 2021? तो फ्रेंड्स का सही जवाब होगा मध्य प्रदेश। ठीक है, मध्य प्रदेश ने हाल ही में नाइट सफारी की शुरुआत की है। इसके अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 101, एक पिकोमीटर और एक माइक्रोमीटर में कितने मीटर होते हैं? तो फ्रेंड्स एक पिकोमीटर में आपका 10 की घात माइनस बारह मीटर हो जाएगा, ten raise to the power minus twelve metre, और एक माइक्रोमीटर में ten raise to the power minus six metre. अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 102, विद्युत पंखा और डिस्क ब्रेक के आविष्कारकों का नाम बताइए। The name of inventors of the electric fan, electric fan and disc brake. तो जो इलेक्ट्रिक फैन है फ्रेंड्स उसका, उसके इन्वेंटर का नाम क्या है? उसके इन्वेंटर का नाम है व्हीलर, और डिस्क ब्रेक के इन्वेंटर, इन्वेंटर का नाम है लैंचेस्टर। ठीक है, तो व्हीलर ने विद्युत पंखा बनाया था और लैंचेस्टर ने डिस्क ब्रेक का आविष्कार किया था। ठीक है, जो डिस्क ब्रेक्स लगे होते हैं उनका आविष्कार किया था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 103, किस उपकरण की सहायता से पानी में तेल की मात्रा ज्ञात की जाती है? With the help of which device the amount of oil in water is determined. तो इसका सही जवाब होगा ग्रेवीमीटर। ठीक है, ग्रेवीमीटर की सहायता से पानी में तेल की मात्रा को ज्ञात किया जाता है। With the help of gravimeter you can find the amount of oil in the water. उसके बाद अगला क्वेश्चन है, किस उपकरण की सहायता से वायुमंडलीय आर्द्रता नापी जाती है? With the help of which device does the atmospheric humidity measured. तो इसका सही जवाब होगा हाइग्रोमीटर। ठीक है, हाइग्रोमीटर के द्वारा जो वायुमंडल है उसमें ह्यूमिडिटी या आर्द्रता की कितनी मात्रा है इसको नापा जाता है।
तो इसका सही जवाब हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 104, केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान और भारतीय सर्वेक्षण विभाग कहाँ पर स्थित है? तो केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान या फिर सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट ये आपका स्थित है फ्रेंड्स नई दिल्ली में। और भारतीय सर्वेक्षण विभाग या सर्वे ऑफ इंडिया है ना, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है? तो इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है देहरादून में। सर्वे ऑफ इंडिया देहरादून और सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट या केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान ये आपका हो जाएगा न्यू दिल्ली। क्वेश्चन नंबर 105 है, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस और विश्व दूरसंचार दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस ये आपका 14 दिसंबर को मनाया जाता है और विश्व दूरसंचार दिवस ये आपका 17 मई के दिन मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 106, विकिरण पर दाब का प्रभाव और यूरेनियम का विखंडन सिद्धांतों के आविष्कारकों का नाम बताइए। Name of the inventors of the effect of pressure on radiation and fusion of uranium. तो ये जो कॉन्सेप्ट थे किनके थे, ध्यान रखिएगा। विकिरण पर दाब का प्रभाव या name of effect of the pressure on radiation, इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था मेघनाथ शाह ने। और यूरेनियम का जो विखंडन का सिद्धांत है फ्यूजन ऑफ यूरेनियम, इसका प्रतिपादन किया था ऑटो हॉन ने। ठीक है, तो फ्यूजन ऑफ यूरेनियम या हो जाएगा ऑटो हॉन, और effect of pressure on radiation या विकिरण पर दाब का प्रभाव हो जाएगा मेघनाथ साहा का। ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 107, किसी वस्तु का औसत वेग किस प्रकार की गति में शून्य हो सकता है? तो वृत्तीय गति में किसी भी वस्तु की जो एवरेज वेलोसिटी होती है ये ज़ीरो होती है और गति सदैव सापेक्ष होती है, निरपेक्ष गति का कोई अर्थ नहीं है। ये फेमस स्टेटमेंट किसका है? तो ये है अल्बर्ट आइंस्टीन का, है ना। ये speed is always relative, absolute motion has no meaning. तो ये किसका स्टेटमेंट है? ये स्टेटमेंट है अल्बर्ट आइंस्टीन का। और एवरेज वेलोसिटी किसी ऑब्जेक्ट की सर्कुलर मोशन में जीरो हो सकती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 108, पनडुब्बियों के इंजन में निम्न निम्नलिखित में से किसका उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता है? तो डीजल याद रखिएगा फ्रेंड्स, डीजल का यूज पनडुब्बी के इंजन में ईंधन के रूप में इसका यूज किया जाता है। और निम्न में से किस उपकरण के द्वारा यांत्रिक ऊर्जा यानी कि मैकेनिकल एनर्जी को साउंड एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है? तो जो सितार होता है फ्रेंड्स, उसमें यांत्रिकी ऊर्जा या फिर जो मैकेनिकल एनर्जी होती है उसको साउंड एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 109 है, बादल वायुमंडल में क्यों तैरते हैं और क्विक सिल्वर धातु किसको कहा जाता है? तो क्विक सिल्वर जो सिल्वर धातु है फ्रेंड्स ये पारा को कहा जाता है। और जो बादल होते हैं है ना, उनका घनत्व हवा के घनत्व से कम होता है, इसलिए वो वायुमंडल में तैरते हैं। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। Density of the cloud is less than the density of air, इसीलिए वो वहाँ पर फ्लोट करते हैं एटमॉस्फेयर में। और जो क्विक सिल्वर होता है ये किसे कहा जाता है? ये मरकरी को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 110, एक आदर्श तरल की श्यानता कितनी होती है? What is the viscosity of the ideal liquid? तो आदर्श जो लिक्विड होता है उसकी श्यानता फ्रेंड्स जीरो होती है, ध्यान रखिएगा, है ना।
विस्कोसिटी होती है आइडियल लिक्विड की, ये ज़ीरो होती है। और what is the unit of modulus of rigidity, दृढ़ता गुणांक का मात्रक क्या होता है? तो दृढ़ता गुणांक का मात्रक है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ध्यान रखिएगा, है ना। तो हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं फोर्स पर यूनिट एरिया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 111, केल्विन पैमाने में किस बिंदु पर जल का क्वथित होने, किस बिंदु पर जल क्वथित होने लगता है, मतलब at which point in Kelvin scale does the water start boiling. तो 373 केल्विन पे जो वाटर होता है वो बॉयल करने लगता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और when water is heated from zero degree centigrade to ten degree centigrade its volume, अगर पानी को 0 डिग्री से 10 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाए तो इसका आयतन क्या होगा? तो पहले घटेगा लेकिन फिर बढ़ने लगता है, ठीक है। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है 112, निम्न में से किस माध्यम में प्रकाश की चाल सबसे ज़्यादा होगी? जल, तारपीन, कांच, नायलॉन। तो जो प्रकाश की चाल है फ्रेंड्स, ये पूछा जा रहा है किस माध्यम में ज़्यादा होगी, तो ये आपकी जल में सबसे ज़्यादा होगी। आपतित किरण और अभिलंब के बीच बने कोण को क्या कहते हैं? तो अगर ये आपका एक मिरर है, है ना, और यहाँ पे कोई रे जो है वो इंसिडेंट हुई आकर के, तो हम एक अभिलंब बनाएँ और सपोज कीजिए कि ये आपका विरल माध्यम है और ये आपका सघन माध्यम है, तो ये जो रे होती है ये अभिलंब की तरफ झुक जाती है, ठीक है। तो आपतित किरण आपकी ये हो गई और अभिलंब आपका ये हो गया, इसके बीच का एंगल आपका ये एक्स हो गया। तो इस एक्स को हम बोलते हैं आपतन कोण या फिर इंसिडेंट एंगल, ठीक है। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 113, नीचे दिए गए रंगों में तरंग दैर्ध्य के बढ़ते क्रम से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। तो जो दृश्य प्रकाश होता है, है ना, उसके एलिमेंट्स विबग्योर, इसमें अगर हम we to are move करते हैं तो जो लैम्डा है, मतलब जो तरंग दैर्ध्य है वो बढ़ता है और जो फ्रीक्वेंसी है या जो म्यू है वो घटती है। तो अब आप देख लीजिए यहाँ पर सही ऑप्शन होगा आपका नीला, पीला और नारंगी। नीला आपका कहाँ पर है? ब्लू, पीला है येलो, है ना, और ओ से आपका ऑरेंज। तो नीला, पीला और नारंगी में जब आप ऐसे बढ़ेंगे तो नीले से ज़्यादा पीले का तरंग दैर्ध्य होगा, पीले से ज़्यादा आपका जो नारंगी या ऑरेंज कलर है उसका तरंग दैर्ध्य होगा। तरंग दैर्ध्य का मतलब होता है वेवलेंथ। 114 है कीटनाशक के रूप में निम्न में से किस किरण का यूज़ किया जाता है? तो जो गामा किरणें होती हैं, ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, वो पेस्टिसाइड्स को आप कह सकते हैं एज अ पेस्टिसाइड्स यूज़ की जाती हैं। और which of the following substance medium has the highest speed of sound at 25 degree centigrade. तो पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस पदार्थ या माध्यम में ध्वनि की चाल 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर सर्वाधिक होगी? तो निकिल, ध्यान रखिएगा निकल, ठीक है। पहले का ऑप्शन हो जाएगा गामा किरणें और दूसरे का निकल।
निकल में जो वेलोसिटी होती है, स्पीड होती है साउंड की, वो 25 डिग्री सेंटीग्रेड में हाईएस्ट होती है। 115 निम्न में से कौन सी धातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाई जाती है? तो आप सभी को पता है जो पारा है मरकरी, है ना, ये रूम टेम्परेचर में लिक्विड स्टेट में पाया जाता है। और कौन सी धातु, कौन सी अधातु तत्व कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाता है? तो जो ब्रोमीन होता है वो एक नॉन मेटल है, है ना, और ये भी रूम टेम्परेचर पर लिक्विड स्टेट में पाया जाता है। सबसे भारी धातु का नाम बताइए। तो जो ओस्मियम है फ्रेंड्स, ये सबसे भारी धातु होती है ओस्मियम। और विद्युत अपघटन की क्रिया में कौन सी धातु कैथोड पर एकत्र हो जाती है? तो हाइड्रोजन आपकी कैथोड पर एकत्र हो जाती है। सही ऑप्शन इसका सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 117, राइबोफ्लाविन जो कि आपका विटामिन बी टू है, और बेरी बेरी किस रोग के कारण होता है? बेरी बेरी जो रोग होता है किस विटामिन की कमी के कारण होता है? ये आपका विटामिन बी वन या थायमिन की कमी के कारण होता है। तो सही ऑप्शन इसका हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 118, बूट पॉलिश और स्याही के निर्माण में निम्नलिखित में से किस मोम का या किस मोम की किस्म का यूज़ किया जाता है? तो जो बूट पॉलिश होता है आपका, है ना, और जो स्याही इंक होती है, इसमें आप कार्नोबा मोम, है ना, कार्नोबा वैक्स जो होता है उसका यूज़ करते हैं। पैराफिन वैक्स क्या होता है? जो हम लोग घरों में मोमबत्तियों को जलाते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? डी, डी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 119, टैनिक एसिड निम्न में से, निम्न में से किसमें पाया जाता है और निम्न में से किसका प्रयोग खाद्य पदार्थों के परिरक्षण में किया जाता है? Which of the following is used in the preservation of food items और in which of the following is a tannic acid found. ध्यान रखिएगा फ्रेंड, जो टैनिक एसिड है वो टी में पाया जाता है और बेंजोइक एसिड का यूज किया जाता है खाद्य पदार्थों को प्रिजर्व करने के लिए। कैस-, कैसिटेराइट अयस्क और मेलेकाइट अयस्क से संबंधित सही विकल्प का आपको चयन करना है। जो कैसेटेराइट है वो किसका अयस्क है या किसका और है? तो वो टिन का और है, और जो मेलेकाइट है ये आपका कॉपर का और है, ठीक है। तो कैसेटेराइट टिन और मेलेकाइट कॉपर। 121 स्वचालित फ्यूज बनाने में निम्न में से किस मिश्र धातु का यूज़ किया जाता है? तो रोज मेटल, है ना, जो ऑटोमेटिक फ्यूज होते हैं ये रोज मेटल के बने होते हैं, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 122, स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए लोहे के साथ किस तत्व को मिलाया जाता है? तो निकल, कार्बन और क्रोमियम। डी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, निकल, कार्बन और क्रोमियम, सॉरी क्रोमियम, कार्बन और मैग्नीज, निकल नहीं है, क्रोमियम, कार्बन और मैग्नीज, है ना। ऑप्शन मैंने पहला वाला ध्यान से देखा नहीं, क्रोमियम, कार्बन और मैग्नीज, इसका यूज किया जाता है स्टेनलेस स्टील को बनाने के लिए, और लोहे के साथ क्रोमियम, कार्बन और मैग्नीज को मिलाया जाता है, ध्यान रखिएगा। ए ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, ठीक है, ए ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 123, निम्न में से किस एल्कोहली पेय में एल्कोहल का प्रतिशत सबसे ज़्यादा होता है? बियर, शैंपेन, ब्रांडी, वोडका। तो फ्रेंड ध्यान रखिएगा, ब्रांडी और वोडका में near about almost same alcohol content होता है, लेकिन जो ब्रांडी होता है उसमें एल्कोहल कंटेंट कहीं ना कहीं वोडका से ज़्यादा होता है, तो इसका सही ऑप्शन होगा सी, है ना, ब्रांडी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 124, निम्न में से किसे नोबल तेल कहा जाता है?
Which of the following is called noble oil? तो ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन है ना, जो ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन होता है इसे नोबल ऑयल बोलते हैं। और निम्न में से कौन सा एक संश्लेषित बहुलक नहीं है? Which of the following is not a synthesised polymer? तो स्टार्च कोई सिंथेसाइज्ड पॉलीमर नहीं होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 125, किस प्रकार के कोयले में कार्बन की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है? तो एंथ्रासाइट, एंथ्रासाइट क्वालिटी का जो कोयला होता है इसमें कार्बन की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है। और 90% लेड, मतलब आप कह सकते हैं 90% सीसा रहित पेट्रोल और 10% अल्कोहल के मिश्रण को क्या कहते हैं? तो ये आपका गैसोहोल होता है, है ना। जो गैसोहोल होता है ये 90% लेड फ्री पेट्रोल और 10% अल्कोहल का मिश्रण होता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 126, लेड ऑक्साइड कैल्शियम सल्फेट के औद्योगिक नाम क्या है? तो जो लेड ऑक्साइड है इसको हम लोग लिथार्ज के नाम से जानते हैं, ठीक है। लेड ऑक्साइड आपका लिथार्ज हो जाएगा और जो कैल्शियम सल्फेट है ये आपका जिप्सम हो जाएगा, है ना, C A S O four dot two H two है ना, और पी बी ओ ये आपका लेड ऑक्साइड हो जाएगा। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? 126 का हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है 127, घर के पाइप और तार बनाने के लिए किन बहुलकों का यूज़ किया जाता है? तो घर के पाइप और तार, तार बनाने के लिए पॉली इथाइल एक्रोलाइट और तार बनाने के लिए टेरिलीन का यूज़ किया जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। डी ऑप्शन करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 128, कौन सा संगठक पदार्थ मोबिल ऑयल के निर्माण में प्रयोग में लाया जाता है? तो मोबिल ऑयल के निर्माण में फ्रेंड्स स्नेहक तेल का यूज़ किया जाता है, मतलब जो लुब्रिकेटिंग ऑयल होता है उसका यूज़ करते हैं मोबिल ऑयल बनाने के लिए। और फ्यूल ऑयल के क्वथनांक की परास क्या है, मतलब what is the range of boiling point of the fuel oil? तो जो फ्यूल ऑयल होता है उसका बॉइलिंग पॉइंट का रेंज है 370 से लेकर के 600 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है ट्रेपोनिमा पैलिडम, ये एक बैक्टीरिया है ट्रेपोनिमा पैलिडम, और इसकी वजह से कौन सा रोग होता है? तो सिफिलिस याद रखिएगा, जो सिफिलिस होता है वो ट्रेपोनिमा पैडिलम की वजह से होता है, सॉरी पैलिडम की वजह से होता है, ठीक है। ये एक जीवाणु है या बैक्टीरिया है। जीवाश्मिकी विज्ञान मतलब पेलियंटोलॉजी और आधुनिक भ्रूण विज्ञान या मॉडर्न एम्ब्रायोलॉजी क्रमशः के जनकों के रूप में किन्हें जाना जाता है? तो जो आपका पेलियंटोलॉजी है या फिर जो जीवाश्मिकी विज्ञान है, है ना, इसका फादर किसे बोला जाता है, जनक किसे बोला जाता है? तो वो है आपके जॉर्जेस कुवियर, है ना, जॉर्जेस कुवियर ये आपके पेलियंटोलॉजी के फादर माने जाते हैं, जनक माने जाते हैं। और जो आपके वोन बियर हैं ये आपके मॉडर्न एम्ब्रायोलॉजी के जनक माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 131 है, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए में कौन सा वायरस पाया जाता है? तो जो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है इसमें आपका रोटा वायरस पाया जाता है, ध्यान रखिएगा, है ना। जो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है ये आपका रोटा वायरस पाया जाता है। और किस आरएनए में एंटीकीडन पाया जाता है, एंटीकोडन, तो इसमें आपका टीआरएनए इसका सही जवाब होगा। टीआरएनए में आपका एंटीकोडॉन पाया जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 132 है, किस तत्व के कारण प्याज और लहसुन में गंध आती है? Due to which element onion and garlic smell. तो सल्फर के कारण ये स्मेल आती है। And the by deficiency of which element is the browning disease cause in cauliflower, या फूल गोभी की जो ब्राउनिंग रोग है वो किस तत्व की कमी के कारण होता है? तो ये आपका बोरान की कमी के कारण होता है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन 133, अंडे और मक्के में क्रमशः कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो आप सभी को पता होगा, अंडे में आपका ओवब्लू ओवब्लूमिन और जो मक्का होता है उसमें आपका जिन प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। तो ओवब्लूमिन आपका अंडे में, एग में पाया जाता है, और जो जिन प्रोटीन होता है ये मक्के में पाया जाता है, मेज में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 134, निम्नलिखित में से किस हार्मोन का स्राव ग्रहणी द्वारा नहीं होता है और मनुष्य की लार का पीएच मान कितना होता है? तो which of the following hormone is not secreted by the duodenum and what is the pH value of human saliva. तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जो गैस्ट्रीन होता है, है ना, ये ड्यूडेनम के द्वारा सिक्रेट नहीं किया जाता है। पूछा जाता है किस हार्मोन का स्राव ग्रहणी द्वारा नहीं होता है, तो ये आपका हो जाएगा गैस्ट्रीन। और जो नॉर्मल पीएच होता है ह्यूमन सलीवा का वो होता है 6.5, ठीक है। 6.5 का मतलब हुआ अगर 7 से ज़्यादा होता है और 7 से कम, तो 7 या 7 से 7 उदासीन होता है, 7 से ज़्यादा आपका बेसिक होता है और 7 से कम आपका एसिडिक होता है। तो हम कह सकते हैं जो ह्यूमन सलीवा है वो एसिडिक होता है। एक वयस्क पुरुष के मेरुदंड में कितनी अस्थियां पाई जाती हैं? तो एक वयस्क पुरुष के जो मेरुदंड होता है उसमें 26 है ना, 26 हड्डियां पाई जाती हैं। How many bones are found in the spine of adult male, तो 26 हो जाएगा। And what is the joints of human elbow called, तो ये आपका हिंज जॉइंट होता है, ध्यान रखिएगा हिंज जॉइंट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 136 है, निम्न में से कौन सा एक कार्बोहाइड्रेट मोनोसैकेराइड है? इनमें से कौन सा कार्बोहाइड्रेट मोनोसैकेराइड है? ये आपका है ग्लूकोज। और किस विटामिन की कमी के कारण रक्त क्षीणता रोग होता है? एनीमिया किस विटामिन की कमी के कारण होता है या किसकी कमी के कारण एनीमिया होगा? तो cellulose, vitamin B six, sorry vitamin B six, B twelve, folic acid, तो आप कह सकते हैं इन सभी की कमी के कारण आपका एनीमिया होता है, ठीक है। जो रक्त क्षीणता रोग होता है एनीमिया, ये इन सभी की बी सिक्स, बी ट्वेल्व या फोलिक एसिड, इन सभी की कमी के कारण होता है। क्वेश्चन है 137, रक्त में जल का प्रतिशत कितना होता है? तो ब्लड के अंदर जो वाटर परसेंटेज होता है 91% होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और रक्त केशिकाएं कितने प्रकार की होती हैं? तो ये तीन प्रकार की होती हैं। निम्न में से कौन सा कैंसर अस्थि कैंसर से संबंधित है, है ना? तो फ्रेंड जो सार्कोमास होता है, है ना, या फिर आप कह सकते हैं सार्कोमा, ये आपका जो बोन कैंसर होता है उससे रिलेटेड होता है। और अगला क्वेश्चन है, टाइफाइड रोग से शरीर का कौन सा अंग सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है? तो जो इंटेस्टाइन्स होते हैं, आंत, है ना, वो टाइफाइड से सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं।
अगला क्वेश्चन है 139। यहाँ से फ्रेंड्स अपना मैथ का मैथ्स के क्वेश्चन स्टार्ट हैं, तो जल्दी जल्दी से मैं इसको आपको बताता हूँ ट्रिक को, ध्यान से सुनिएगा। एक वृत्त ए की त्रिज्या है ना, बी की त्रिज्या की एक तिहाई है, तो मतलब वन इस टू थ्री का रेशियो है, ये त्रिज्या का रेशियो है। आपसे क्षेत्रफल का अनुपात पूछा जा रहा है, तो पाई आर स्क्वायर होता है, तो पाई आर वन स्क्वायर है ना, और is to pi R two square आप करेंगे, पाई पाई कट जाएगा, तो R one square is to R two square, R one square one ही रहेगा, are to square आपका नाइन हो जाएगा, तो सही जवाब हो जाएगा सी वन इस टू नाइन। अगला क्वेश्चन है, पंद्रह मदों के एक संग्रहण के लिए जो सिग्मा एक्स है उसकी वैल्यू दी हुई है सिक्स थर्टी, तो आपसे पूछा है अर्थमेटिक मीन कितना होगा, तो सिक्स थर्टी को आप सीधे फिफ्टीन से डिवाइड कर दीजिए, है ना, तो फिफ्टीन से जब आप इसे डिवाइड करेंगे तो आपको आंसर मिल जाएगा फोर्टी टू। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए डाटा के लिए रेंज ज्ञात करना है, तो सबसे बड़ा और सबसे छोटा का जो डिफरेंस होता है वही रेंज होता है, तो आप इसको आसानी से निकाल सकते हैं, इसका आंसर होगा ए, ठीक है, थर्टी फोर। अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति 500 मीटर चौड़ी सड़क, तो ये बहुत ईजी क्वेश्चन है, चौड़ाई दे दी गई है सड़क की और टाइम दे दिया गया है कि कितनी देर में वो पार करेगा, तो चाल तो आप आसानी से निकाल सकते हैं, है ना। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरालीस, दो साल के लिए दस प्रतिशत वार्षिक दर से पचहत्तर सौ की राशि क्या होगी जब चक्रवृद्धि ब्याज वार्षिक रूप से दिया जा रहा हो, तो पचहत्तर सौ का सीधे दस परसेंट आप निकाल दीजिए, तो ये आपका आ जाएगा सात सौ पचास, है ना, सात सौ पचास ये एक साल का हो गया। दूसरे साल में सात सौ पचास तो आएगा ही, और इस ब्याज पे भी एक ब्याज लगेगा दस परसेंट का, जिसे हम लोग बोलते हैं चक्रवृद्धि ब्याज। तो सात सौ पचास, सात सौ पचास, पचहत्तर आप जोड़ दीजिए और जो संख्या मिले उसको आप सात हज़ार पाँच सौ में जोड़ दीजिए, आंसर आपको मिल जाएगा। इसका आंसर होगा फ्रेंड बहुत ईजी है, आप इसे निकाल सकते हैं, ए ऑप्शन वैसे करेक्ट होगा इसका, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, देखिए बहुत बेसिक सा कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन है, तो इसे आप आसानी से कर सकते हैं। ऐसा क्वेश्चन कभी भी आए तो आपको एक रूल लगाना होता है B O D M A S, इसी रूल पे आप चलिएगा, बॉडमास का रूल लगाइएगा तो आंसर हमेशा आपका करेक्ट आएगा। पी की आय आर की आय से 25 परसेंट कम है, मतलब अगर हम पी की आय आर की आय को 100 मान लें और पी की आय हो जाएगी आपकी 75, है ना। कह रहा है कि पी की आर की आय पी की आय से कितनी ज़्यादा होगी फिर, तो यहाँ पर डिफरेंस आपका 25 का है, है ना, नीचे आपका 75 आएगा, इंटू हंड्रेड कर दीजिए तो ये आपका डिफरेंस निकल आएगा पच्चीस या पचहत्तर, और तीन से आप सौ को डिवाइड करोगे तो आंसर सी आ जाएगा तैंतीस दशमलव तीन तीन। अगला क्वेश्चन है सात दशमलव पाँच वार्षिक दर से, तो बहुत ईजी है, P T R upon hundred, ये फॉर्मूला लगा दीजिए। पी का मतलब हो गया बारह हज़ार पाँच सौ, आर सात दशमलव पाँच और टी हो जाएगा चार वर्ष। यदि छः खिलौनों को नौ खिलौने के, तो बहुत ईजी सा क्वेश्चन आप कीजिएगा, नहीं आता है तो आप इसका कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, इसको बता दिया जाएगा। जो हमारे एक्सपर्ट है मैथ के वो इसको रिजॉल्व कर देंगे, वैसे इसका बी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला है क्वेश्चन नंबर 148, तो बहुत ईजी सा था कैलकुलेशन, सोलह सौ इक्यानवे बटा eighty nine is equals to root two, आप रूट एक्स लिख लीजिए और इसको जब आप सॉल्व करेंगे है ना, तो ये पूरा इससे कट जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा आपका नाइनटीन। तो दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे तो मिल जाएगा आपको तीन सौ इकसठ, तो एक्स का मान हो जाएगा तीन सौ इकसठ। अगला question, x plus one upon x की वैल्यू आपको दी गई है, तो ऐसे क्वेश्चंस कई बार मैं आपको बता चुका हूँ पहले भी, तो करने की आप कोशिश कीजिएगा। आंसर फिलहाल इसका होगा सी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 150, तो बिल्कुल ये 28 को आप दो पार्ट में ऐसे तोड़िए कि आपको एक परफेक्ट स्क्वायर मिल जाए, है ना। तो क्वेश्चन कीजिएगा, इजी सा क्वेश्चन है, हो, हो जाना चाहिए। ये सारे ही क्यूब रूट दिए गए हैं, आपको सॉल्व करके सबका क्यूब रूट क्यूब रूट लिख करके जोड़ करके घटा देना है, ठीक है। तो इस तरह से जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर आ जाएगा 23। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 152, एक साइकिल 25% लाभ पर बी को बेचता है, बी उसी साइकिल को 20% लाभ पर पर सी को बेचता है, सी तीन सौ रुपये का भुगतान करता है। तो बहुत ईजी ये क्वेश्चन, ऐसे वो क्वेश्चन बहुत ईजी होते हैं। कैसे, देखिए आप सी से आगे बढ़िए, ठीक है, ए बी सी तीन है तो आप सी से आगे बढ़िए, ए तक जाइए, जो जो कह रहा है वो करते जाइए। इसका वैसे सीधा कैलकुलेशन होता है तीन सौ गुणा, अब बीस परसेंट लाभ पर बेचा है तो एक सौ बीस बटा सौ गुणा, इसी तरह से करते चले जाएंगे जब आप पच्चीस परसेंट लाभ पर हो जाएगा one twenty five point hundred, है ना। और इसको आप बराबर कर देंगे कि जो कॉस्ट प्राइस थी टोटल उसके, तो आपका आंसर आ जाएगा। आंसर मैं बता दे रहा हूँ, आप इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा, आंसर इसका होगा टू हंड्रेड, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि ऐसा क्वेश्चन मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ पहले की वीडियो में, तो उसको आप कंसिडर कीजिएगा और ये क्वेश्चन आसानी से हो जाएगा। आंसर इसका है सी, ठीक है। कुल राशि से ए को 25 दिन की मजदूरी और बी को 36 दिन की मजदूरी दी जाती है, तो दोनों को उसकी राशि से कितने दिनों की मजदूरी दी जा सकती है? Sum of money sufficient to pay A's wage for 24 days. तो बहुत ईजी सा मैंने आपको एक ट्रिक बताया था 24 और 36 डेज वाला, है ना। और इसमें आपको एक एलसीएम लेना होता है और एलसीएम जो भी है उसको आप डिवाइड कर दीजिए जो आपकी इफिशियंसी निकले उससे। तो इस ट्रिक का यूज़ करके क्वेश्चन करेंगे तो आंसर आपका आ जाएगा इसका बी, है ना, बी आंसर करेक्ट आएगा। उसके बाद आपका हो जाएगा फिर एक सौ पचपन क्वेश्चन, ये भी सेम क्वेश्चन है, आप इसको कीजिएगा। आपको पता है इसमें एक फॉर्मूला लगता है M one M one M one D one, है ना, बराबर एम टू डी टू। ये फॉर्मूला लगाइएगा। जो नंबर ऑफ मेंस होते हैं, जो नंबर ऑफ डेज होता है, M one D one W N equal to M two D two W two. W जो काम होता है वो सेम होता है, है ना, उसको वन ले लिया है तो तो डब्लू दोनों साइड से कट जाता है। इफेक्टिव फॉर्मूला आपके पास ये बचता है। एक नल टंकी, सेम क्वेश्चन है, देखिए टाइम एंड वर्क में ही ये क्वेश्चन भी आता है, है ना। दस घंटे में भर सकता है और फिर कह रहा है बारह घंटे में खाली कर सकता है। यदि दोनों नल एक साथ खोल दिए जाएं तो सेम क्वेश्चन है। ऐसा क्वेश्चन मैं पहले भी जो टेस्ट सीरीज थी उसमें बता चुका हूँ, है ना। से इससे पहले वाले टेस्ट सीरीज में सेम क्वेश्चन था। तो यहाँ पर आपको एक एलसीएम ले लेना होगा इसका, है ना। एलसीएम आपको लेकर के दोनों की इफिशियंसी निकाल दीजिए और जो इफिशियंसी निकले, है ना, उसका इफेक्टिव इफिशियंसी निकालिए जोड़ करके। जो खाली कर रहा है ध्यान रखिएगा उसको आपको माइनस में लिखना होगा, ठीक है। तो इस तरह से जब आप इसे करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा साठ बटा सात, सिक्सटी बाई सेवन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तावन। तो 450 मीटर ऊँची चोटी से एक ओर स्थित पुल की दोनों भुजाओं के अवनमन कोण 45 डिग्री और 30 डिग्री दिए गए हैं। पुल के दोनों छोर चोटी के एक ही तरफ हैं। अच्छा, तो यहाँ पर सपोज कीजिए कि ये आपकी चोटी है, है ना, और ये आपका पुल है। तो ये अवनमन कोण की बात कर रहा है, तो उन्नयन कोण आपको पता है सीधा बनता है, लेकिन जो अवनमन कोण होता है, है ना, तो वो आपको अवनमन कोण उल्टा बनाना पड़ता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये वाला सीधा नहीं बनेगा इस तरह से, है ना, तो ये उल्टा बनेगा, ध्यान रखिएगा। अवनमन कोण और ये आपका जो ट्रिग्नोमेट्री होता है हाइट एंड डिस्टेंस, उसका फॉर्मूला लगता है, और इसको आप सॉल्व कीजिएगा। सीधे मैं आपको बता दे रहा हूँ टेन फोर्टी फाइव और टेन थर्टी, इसको आप फाइंड आउट कीजिएगा, आंसर आपका आ जाएगा, है ना। और बाकी ये फॉर्मूला आपको पता है लाल बटा कक्का, लाल बटा कक्का का क्या फॉर्मूला होता है, इसमें लंब बटा कर्ण जो होता है ये आपका साइन थीटा होता है, आधार बटा कर्ण आपका कॉस थीटा होता है, और लंब बटा आधार आपका टेन थीटा होता है। तो जो जो भी रिक्वायर्ड चीज़ होती है उसमें आप sine thirty, sine forty five, tan thirty, tan forty five या cos thirty, cos forty five का फॉर्मूला यूज़ करके कर सकते हैं, बशर्ते आपको cos forty five, tan forty five इन सब की वैल्यू आती हो। तो मैं आपको जल्दी से एक वैल्यू बता दे रहा हूँ, साइन फोर्टी फाइव और जो कॉस फोर्टी फाइव होती है, है ना, इन दोनों की वैल्यू होती है वन बाई रूट टू, तो टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू हो जाती है वन, ध्यान रखिएगा टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू वन होती है। अगर इसी तरह थर्टी डिग्री पे जाए तो साइन थर्टी की वैल्यू वन बाई टू होती है, कॉस थर्टी की वैल्यू आपकी रूट थ्री बाई टू होती है, और टेन थर्टी जब आप इसी तरह निकालोगे तो टेन थर्टी का माना जाएगा one by root three, tan sixty का माना जाता है रूट थ्री, ठीक है। मैथ की क्लास में अब जो आपके मैथ के एक्सपर्ट हैं वो आपको इसको रिजॉल्व कर देंगे अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है सॉल्व करने में। तो ये क्वेश्चन है, इसको भी आप देख लीजिए, इसको भी आप सॉल्व कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 158 का आंसर होगा 59 सी, ठीक है। पिता और पुत्र की आयु का अनुपात सेवन इज टू टू है। अब आप कह सकते हैं कि जो पिता की आयु है वो सेवन एक्स है और पुत्र की आयु टू एक्स है। उनकी आयु के योग का वर्ग मतलब seven x plus two x का स्क्वायर, तो नाइन एक्स का जो स्क्वायर है, है ना, वो इक्वल है आपका ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के। तो एट्टी वन स्क्वायर बराबर आपका दे दिया है यहाँ पर बीस पच्चीस, तो एक्स स्क्वायर की value twenty twenty five point eighty one है ना। इसको आप सॉल्व कर लीजिए, एक्स की जो भी वैल्यू आएगी उससे आप इनकी वर्तमान आयु निकाल लीजिए, सेवन एक्स और टू एक्स में एक्स की वैल्यू रख करके, और जो भी वर्तमान आयु निकलती है पिता की, है ना, सेवन एक्स का जो भी मान निकले सेवन एक्स का, उसमें आप प्लस फाइव कर दीजिए, वही आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से जब आप सॉल्व करोगे तो आंसर आ जाएगा फोर्टी, ठीक है, फोर्टी वर्स इसका आंसर होगा डी ऑप्शन। अगला है, ए किसी काम को आठ घंटे में कर सकता है, बी इसी काम को तीन घंटे में कर सकता है, है ना, ए और सी चार घंटे में। तो सेम देखिए मैंने पहले भी ऐसे क्वेश्चन बताए हैं, ए आठ घंटे में, सी तीन घंटे में, ए और सी चार घंटे में, फिर आपको कह रहा है कि अकेला सी इस काम को कितने घंटे में करेगा। तो सबसे पहले आप इनका एक एलसीएम ले लीजिए, है ना, तो 24 इसका एलसीएम आ जाएगा, तो एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर और फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, है ना। ये आपको इफिशियंसी पता चल गई अलग अलग। सी कितने दिन में करेगा अकेला, तो आपको पता है यहाँ पे आप सीधे सी की एफिशिएंसी आपको पता चल गई क्या है, वो है आठ। तो आप सीधे ट्वेंटी फोर को एट से डिवाइड कर दीजिए, है ना, तो आपकी सी की एफिशिएंसी आ जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर एफिशिएंसी सीधा आपको पता चल रहा है एट डेज, है ना, तो एट आपकी एफिशिएंसी हो जाएगी, तो आंसर क्या आ जाएगा, बी आठ दिन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 161। तो दो बहुभुजों की भुजाओं की संख्या का अनुपात दिया हुआ है और आंतरिक कोण दिए हुए हैं। एक फॉर्मूला लगता है इसमें, अगर कोई बहुभुज है तो उसका आंतरिक कोण क्या होता है, N minus two into one eighty degree. ये एक नहीं है, ये सारे आंतरिक कोणों का योग होता है। अगर एक आंतरिक कोण आपको निकालना है तो अपॉन एन कर दीजिए, क्योंकि एन क्या है, नंबर ऑफ साइड्स, जो बहुभुज है उसमें नंबर ऑफ साइड्स कितने हैं वो एन है। तो ये फॉर्मूला आप लगाएंगे तो एक आंतरिक कोण हो जाएगा। दूसरे बहुभुज में आप मान लीजिए एम भुजाएं हैं तो M minus two into one eighty by M. तो इस तरह से इनका यूज़ करके आप दो इक्वेशन बना सकते हैं और इन दोनों इक्वेशन को क्वाड्रेटिक सॉल्व करके आपका 161 का आंसर आ जाएगा 10 और 12, है ना। इसको आप सॉल्व कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 162 है, दो संख्याओं का अनुपात दिया गया है टू इज टू फाइव, उनका लसा दिया गया हुआ है तो उनका योग ज्ञात करना है। तो टू एक्स और फाइव एक्स, है ना, और लसा आप फॉर्मूला जानते हैं, टू एक्स और फाइव एक्स को मल्टीप्लाई कर दीजिए, टेन एक्स बराबर वन ट्वेंटी, तो एक्स बराबर ट्वेल्व, फैक्टर एक आपको पता चल गया, है ना। उसके बाद जो यहाँ पर आप देखेंगे तो ट्वेंटी फोर और सिक्सटी, ठीक है, तो एट्टी फोर इसका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है 163, एक समचतुर्भुज का परिमाप दिया गया है और दोनों विकर्णों की लंबाई दी है, एक विकर्ण की लंबाई दी है, दूसरा विकर्ण आपको ज्ञात करना है। सीधा सा फॉर्मूला लगता है, इसको आप सॉल्व कीजिएगा। ए क्या है बी क्या है, बीस परसेंटेज का बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, ये भी हो जाएगा, है ना। जो बहुत ईजी क्वेश्चन है उनको यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। डी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा, आंसर आप निकालिएगा, आ जाना चाहिए आप सभी लोगों का। 270 मीटर लंबी रेलगाड़ी 30 मीटर, बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, मतलब स्पीड डिस्टेंस टाइम का है, है ना। सिंपल सा एक फॉर्मूला होता है, चाल बराबर दूरी बटा समय। अब इसमें एक ट्रे, दो ट्रिक होती है, वो मैं जल्दी से बता दे रहा हूँ। अगर डिस्टेंस कांस्टेंट है, ध्यान रखिएगा, अगर डिस्टेंस कांस्टेंट होती है, है ना, तो जो स्पीड और टाइम का रेशियो होता है वो एस वन इस टू जो एस टू होता है वही हो जाता है T two is to T one के। मतलब जो स्पीड होती है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाती है टाइम के। अगर आपका स्पीड कांस्टेंट है, है ना, सपोज कीजिए स्पीड कांस्टेंट है, तो जो D one is to D two होता है वही आपका T one is to T two हो जाता है। और इसी तरह यदि टाइम कांस्टेंट है तो जो आपका D one is to D two होता है वही आपका S one is to S two हो जाता है। यही फॉर्मूले यूज़ करके सारे क्वेश्चन हो जाते हैं स्पीड डिस्टेंस टाइम के।
उसके बाद एक त्रिभुज, ये भी ट्रिग्नोमेट्री का क्वेश्चन है, सॉरी ये ज्योमेट्री का क्वेश्चन, इसको सॉल्व कीजिएगा, आसानी से हो जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 167 है आपका, एक इसका आंसर मैं बता दे रहा हूँ वैसे, इसका आंसर है जो क्वेश्चन नंबर 166 है, इसका आंसर है सी, है ना, 11 पाई अपॉन 36 रेडियन। किसी वृत्त में दो समांतर 16 सेंटीमीटर वाली जीवाओं के बीच की दूरी ज्ञात करनी है, यदि वृत्त का व्यास दिया हुआ है आपको, है ना, तो केंद्र के बीच की दूरी का स्क्वायर, है ना, प्लस त्रिज्याओं का जो, वैसे इसमें वो आपसे पूछा गया है स्पर्श रेखा की बात नहीं की गई, ये स्पर्श रेखा का फॉर्मूला होता है कि टेंजेंट की अगर लंबाई ज्ञात करनी हो तो जो केंद्र होते हैं दो वृत्तों के, है ना, उनके बीच की दूरी आप निकाल लो, उसका स्क्वायर कर लो, प्लस प्लस कर लो और दोनों का जो रेडियस है उसको माइनस करके उसका स्क्वायर कर लो, अंडर रूट में इसको सॉल्व करोगे जो आंसर आएगा वही आपकी स्पर्श रेखा जो होती है टेंजेंट, उसकी लंबाई होती है। ये क्वेश्चन तो बहुत ईजी है, इसमें स्पर्श रेखा की बात ही नहीं की गई है, इसको आप सॉल्व करने का प्रयास कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 168 है आपका कि पंद्रह के रुपये पंद्रह कीमत वाली 20 किलोग्राम गेहूं को रुपये बीस कीमत वाली मिक्सचर और एलिगेशन का क्वेश्चन है, ठीक है, मिक्सचर और एलिगेशन का क्वेश्चन है, आंसर इसका आ रहा है अठारह किलोग्राम। उसके बाद फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 169। यहाँ पर साइन थीटा, ये आपका एक तरह से थीटा, अगर आप इस पूरे को मान लो तो साइन थीटा बराबर अगर एक्स है तो एक्स का मान आपको ज्ञात करना है, है ना। तो sine two pi, sine minus two pi upon three यहाँ पर दे रखा है, इसका वैल्यू आपको निकालना है। तो आप देखेंगे तो एक्चुअली में sine minus one twenty degree का मान ये पूछ रहा है, है ना। तो इस तरह से जब आप एक्स का मान निकालेंगे यहाँ पर तो आ जाएगा minus root three by two. क्यों? क्योंकि वन ट्वेंटी डिग्री अगर आप बोलेंगे तो साइन नाइन्टी प्लस थीटा, तो नाइन्टी प्लस थर्टी हो जाएगा, है ना, और साइन नाइन्टी प्लस थीटा बराबर हो जाता है कॉस थीटा के, तो साइन प्लस कॉस थीटा की वैल्यू होती है रूट थ्री बाई टू, लेकिन ये पूरा मान माइनस में है तो minus root three by two answer आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है वन सेवेंटी, ये भी आप कीजिएगा, ये भी आसानी से हो जाएगा, नहीं होता है तो आप कमेंट सेक्शन में इसे पूछ सकते हैं, जो हमारे मैथ के एक्सपर्ट हैं वो इसका जवाब देंगे। आंसर मैं बता दे रहा हूँ ताकि आप लोग को करने में सहूलियत हो, है ना। एग्जाम आ रहा है तो इन सब क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते जाइए। आंसर इसका 29.18 मीटर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 171, समकोण त्रिभुज में, त्रिभुज में आपका एक समकोण दिया हुआ है, एंगल ए बी सी आपका समकोण है, तो यहाँ पर ए होगा, यहाँ पर बी होगा, ये सी होगा, ये आपका दिया हुआ है 90 डिग्री के। ए बी की लंबाई दी हुई है आठ सेंटीमीटर, बी सी की लंबाई दी हुई है छः सेंटीमीटर, तो त्रिभुज ए बी सी के बाह्य वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करनी है, त्रिभुज ए बी सी के बाह्य वृत्त की त्रिज्या, ध्यान रखिएगा। तो ये फिगर थोड़ा अगर सही बनाएंगे तो ये वाला लंबा बनेगा, ये छोटा बनेगा, है ना। और बाह्य वृत्त वो वृत्त होता है जैसे जो इनको, इसको बाहर से ऐसे टच करता जाए, तो इसकी त्रिज्या आपको ज्ञात करनी है इस तरह से, है ना। तो यहाँ पर आप तीसरी भुजा की जो जीवा है उसकी लंबाई ज्ञात कर लीजिए, आसानी से निकल आएगा आपका जो त्रिज्या है बाह्य वृत्त का। इसका एक फॉर्मूला भी होता है। किसी कमरे के आधार का क्षेत्रफल दिया हुआ है, मतलब यहाँ पर बात कर की जा रही है क्यूब की, ध्यान रखिएगा, है ना। तो क्वेश्चन आंसर मैं दोनों क्वेश्चंस के बता दे रहा हूँ। जो समकोण त्रिभुज वाला है इसका आंसर होगा पाँच सेंटीमीटर, और जो 172 नंबर का क्वेश्चन है इसका आंसर हो जाएगा आपका 140 मीटर स्क्वायर, ठीक है।
173 आपका कि वर्ष 1979 में, अब ये डेट वाला क्वेश्चन है, कैलेंडर वाला, इसका आंसर होगा 1984। सॉल्व कीजिएगा, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। 174 भी आपका सेम क्वेश्चन है, इसका भी आंसर आपका हो जाएगा बुधवार, ठीक है। 175 जो क्वेश्चन है आपका, ये आपका क्लॉक वाला क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा बी। और इसके बाद कैलेंडर वाला एक और क्वेश्चन आपको मिल जाता है यहाँ पर, है ना, तो इसका आंसर आप देख लीजिएगा। ये सारे क्वेश्चन बहुत ईजी हैं, इनको आप सॉल्व कीजिएगा, है ना, और सॉल्व करके आप आंसर निकालिएगा। मैं यहाँ पर क्वेश्चन आपको दिखा दे रहा हूँ। फिर यहाँ से फ्रेंड्स स्टार्ट हो जाता है क्वेश्चन नंबर 176 से 180 तक हिंदी। पैराग्राफ पढ़ने तक का पूरा टाइम नहीं होता है तो पैराग्राफ पूरा नहीं पढ़ेंगे। मैं एक बार दे ले यहाँ पर आपको दिखा दे रहा हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले लो। आई होप आपने ले लिया होगा। अब ये क्वेश्चन नंबर 176 जो है, है ना, शीर्षक पूछ रहा है, आप खुद से पैराग्राफ पढ़िएगा, जो शीर्षक मैं बता रहा हूँ आप उससे मैच कराइएगा कि आपका शीर्षक आ रहा है कि नहीं। आंसर होगा सचिवालय सुधार, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 177 है, इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, सचिवालय से आरसी के पदों को समाप्त कर दिया गया है। और क्वेश्चन नंबर 178 जो है, इसका आंसर हो जाएगा आपका 1 और 2। क्वेश्चन नंबर 179, उत्साही शब्द का विलोम पूछा है, तो हताश जो होता है वो उत्साही का विलोम होता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 180 है, कौन सा गर्वित शब्द का पर्यायवाची है? गर्वित का पर्यायवाची आपका होता है अभिमान, ठीक है, गर्वित का पर्यायवाची होता है अभिमान। कौन निम्न में से कौन ऋतु तरंगिणी तथा अतीत स्मृति के लेखक हैं? तो आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी, ध्यान रखिएगा, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ऋतु तरंगिणी और अतीत स्मृति के लेखक हैं। मस्तूल और प्रगति क्रमशः किस भाषा के शब्द हैं? तो जो मस्तूल है ये आपका पुर्तगाली भाषा का है और जो प्रगति है ये आपका मराठी भाषा का है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 183 है, निम्न में से कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा का उदाहरण है? तो व्यक्तिवाचक संज्ञा गांधीवाद, है ना, गांधीवाद आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा। रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म से जा चुकी थी, वाक्य में कौन सा कारक है? तो अपादान कारक, अपादान कारक इसका आंसर होगा सी, है ना, अपादान कारक रेलगाड़ी प्लेटफॉर्म से, है ना, से, तो अपादान हो जाएगा 84। उसके बाद आपका 185 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द का आपको चयन करना था, आंसर हो जाएगा किवाड़। जो किवाड़ है ये आपका तद्भव शब्द है। निम्नलिखित में से कौन सा आम का पर्यायवाची नहीं है? तो रंभा भानुफल ये आम के पर्यायवाची नहीं है, बाकी सहकार ये सारे आपके आम के ही पर्यायवाची कहलाते हैं, लेकिन जो रंभा और भानुफल है ये आम का पर्यायवाची नहीं है। अगला क्वेश्चन है 187, कौन सा गण्य और अखंड का विलोम है? तो गण्य का विलोम हो जाएगा नगण्य और अखंड का जो विलोम है वो हो जाएगा मंडन, ठीक है।
तो ये इंपॉर्टेंट है, अखंड का विलोम हो जाएगा मंडन, ठीक। उसके बाद वह भाई जो अन्य माता से उत्पन्न हुआ हो और जिसकी कोई सीमा ना हो, तो जो इसकी कोई सीमा ना हो वो होता है असीम, और वह भाई जो अन्य माता से पैदा हुआ वो होता है अन्योदर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 189, अर्क तथा अरुण के लिए अनेकार्थी शब्द क्या होंगे? अर्क के लिए अनेकार्थी शब्द है आपका स्फटिक और अरुण के लिए हो जाएगा कुमकुम, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 190, वह इतना अच्छा आदमी था कि सभी उसका आदर करते थे, इसमें कौन सी क्रिया है? तो इसमें फ्रेंड्स आपकी परिणामवाचक क्रिया है, ठीक है। वह अच्छा आदमी था तो इसका परिणाम है कि उसका सब लोग आदर करते थे, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 191, अगस्त्य का समुद्रपान और अंजर पंजर ढीले हो जाना, इन दो मुहावरों तो मुहावरों का आपको अर्थ बताना है। तो अगस्त्य का समुद्रपान जो होता है ये आप कह सकते हैं असंभव कार्य है ना, कि जो पूरे समुद्र का पान जैसे कर ले अगस्त्य मुनि ने किया था, तो इस तरह से ये एक असंभव कार्य है। और जो अंजर पंजर ढीले हो जाना का मतलब होता है बहुत ज़्यादा थक जाना। जब आप बहुत ज़्यादा थक जाते हैं तो आपके मुंह से एकाएक निकल जाता है कि अंजर पंजर आज ढीला हो गया है। अगला क्वेश्चन है 192, किन विकल्पों में शुद्ध वाक्यों का आपको चयन करना है? शुद्ध शब्दों का एक्चुअली यहाँ पर चयन करना था, तो पौरुष और अंजलि आपके शुद्ध शब्द हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 193 है आपका, वीरोचित तथा अत्यधिक में क्रमशः कौन सी संधि है? तो वीरोचित में आपकी गुण संधि है और अत्यधिक में आपकी यण संधि है, ठीक है। उसके बाद 194 है नराधम तथा खगोश में क्रमशः कौन से समास है? नराधम में फ्रेंड्स कर्मधारय समास है और खगोश में आपका बहुब्रीहि समास है, ठीक है। खगेश में बहुब्रीहि समास है और नराधम में कर्मधारय समास है। आंखें निकल उड़ जाते, क्षण भर उड़कर आ जाते, शव जीभ खींचकर कौवे चुबला चुबला कर खाते, भोजन में श्वास लगे मुर्दे थे, भूपर लेते, खामास चाट लेते, चटनी सम बहते बैठे। तो फ्रेंड्स से आपसे पूछा गया है कि उपर्युक्त पंक्तियों में कौन सा रस है, तो यहाँ पर विभस्त रस है, ध्यान रखिएगा विभस्त रस, ठीक है। मुन्ना तब मम्मी के सर पर देख देख दो चोटी, भाग उठा भय मानक मान कर सर पर सांपिन लोटी, है ना। तो एक बार फिर से इसको पढ़ते हैं। मुन्ना तब मम्मी के सर पर देख देख दो चोटी, भाग उठा भय मान कर सर पर सांपिन लोटी। तो इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा अलंकार है, तो यहाँ पर भ्रांतिमान अलंकार है, क्योंकि यहाँ पर भ्रांति हो रही है, कुछ भी क्लियर नहीं है, ठीक है। वो माना जा रहा है कि वो उनकी सर की दो चोटियों को सर्प समझ लेता है, है ना, और ये समझकर वो भाग जाता है। तो यहाँ पर एक भारतीय भ्रांतिमान अलंकार दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर 197, त थ द ध न ल स शब्दों का उच्चारण कहाँ से होता है? तो त थ द ध न ये सारे ही दंत हैं, ध्यान रखिएगा। ल स, है ना, ये सारे आपके दंत हैं। 198 है सुल्तानपुर, श्रावस्ती और लखीमपुर खीरी के मध्य कौन सी भाषा बोली जाती है? तो यहाँ पर आपकी अवधि भाषा बोली जाती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। स्वर संधि कितने प्रकार की होती हैं? तो ये आपकी पाँच प्रकार की होती हैं, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और आखिरी क्वेश्चन है आज का कि निम्नलिखित में से कौन स्त्रीलिंग है? तो कमेटी और सभा, ध्यान रखिएगा, कमेटी और सभा ये स्त्रीलिंग है, ठीक है, कमेटी और सभा ये स्त्रीलिंग है। Okay friends, so thank you so much for participating in this test.